So hey what's up and welcome people, कैसे हो सारे? स्वागत है आप सभी का ABluerz Gamerz में और आज हम लोग दोबारा खेलने जा रहे हैं वापस the same game name GTA 5। अब गाइस जैसे कि आप लोगों को याद होगा कि लास्ट वाले एपिसोड में हम लोग एक बंदे के पीछे चेस कर रहे थे। अब आप लोगों को पता रहेगा कि वो बंदा था किसका, मतलब यार वो नॉर्थ इंडियन माफिया का कोई जासूस था और आप लोगों को पता रहेगा कि उसके पास हमारी एक बहुत खतरनाक वाली वीडियो रिकॉर्डिंग थी जो अगर माफिया को दिखा देता तो पक्का यंगटन माफिया हम लोग को मार देता, क्योंकि यार यंगटन माफिया को ये बात कंफर्म हो जाती कि उसके बेटे को माइकल ने ही मारा है। तो यार इसीलिए भाई उसको मारना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। अभी यार उसको हम लोग ने किस तरह से पकड़ा है, हम लोग ने किस तरह से उसके पीछे चेस करा है और उसको कैसा पता लगा है, मतलब वो बंदा रहता कहाँ पर है, तो आप लोग को पता चलेगा लास्ट वाले एपिसोड में। अगर आप लोग ने उसको देखा नहीं या आधा देखा है तो जाकर उसको पूरा देख लेना, बहुत ज़्यादा उसमें क्लाइमैक्स वगैरह सीन है। फिलहाल हाँ अभी आप लोग को पता है यार उस बंदे को हम लोग ने पकड़ने के बाद उसको मार दिया और साथ ही में उससे वो फ़ोन को भी ले लिया है। फिलहाल मैं यहाँ पर देख रहा हूँ जो वाटर वेव्स है भाई कितने ज़्यादा ऊपर हो रहे हैं यार, मतलब हम लोग ना ओशन के बहुत ज़्यादा बीच में आ चुके हैं और यहाँ का जो वेदर है वो भी आप लोग को पता है कितना ज़्यादा खतरनाक हो चुका है। लेकिन आप लोग को पता है लास्ट टाइम मैंने आप लोग को ये चीज़ बताई थी कि मैंने एक बहुत बड़े वहाँ पर शिप को देख लिया है और उसी शिप को देखने के लिए हम लोग आगे की तरफ आ चुके हैं। लेकिन गाइस यार मुझे वो शिप किसकी है ये बात पता चल चुकी है, तो मैं ना आप लोग को ना चलकर ही दिखाता हूँ। मैंने बाइनोकुलर से देख लिया कि वो शिप है किसकी। फिलहाल गाइस यार आप लोग को बताया यार अभी हम लोग उस वीडियो को लेकर करने के वाले, मतलब यार डेविड चॉ और डग्गन बॉस का जो वीडियो हम लोग ने बनाया उसको सेंड करने वाले यंगटन माफिया को, ताकि यार यंगटन माफिया को ये लगेगा कि उसके बेटे को उन्होंने मारा है और बहुत तगड़ा हम लोग वॉर लगाने वाले, और इसी का फायदा लेकर हम लोग भी यार डेविड और डग्गन का बदला ले लेंगे। लेकिन हाँ उससे पहले मैं आप लोगों को ये चीज़ दिखाता हूँ। तो सबसे पहले आप लोग फटाफट वहां पर देखना। तो गाइस यार ये जो शिप है ना, ऑल राइट गाइस यार, तो इसी दौरान यार मुझे लेस्टर का फोन आया हुआ है और लेस्टर मुझे कॉल पर यह बताया कि यार वो जो वीडियो है वो पूरी रेडी हो चुकी है और लेस्टर यही बात बता रहे कि अभी फटाफट जितना हो सके यंगटन माफिया को दिखाना है और सारा कुछ आगे का प्लान करना है। बाकी हाँ यहाँ पर मैंने लेस्टर को सारा कुछ सिचुएशन समझा दिया कि आगे एक बहुत बड़ी मैंने शिप को देख लिया है, तो लेस्टर तो साफ मना कर रहा है, लेकिन आप लोगों को बताया यार हमारे अंदर बहुत ज़्यादा चुल है उसको जाकर देखने का। तो ना मैं आप लोगों को अभी बाइनोकुलर से एकदम फटाफट एकदम मस्त सा दिखाता हूँ। तो गाइस यार जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, तो ये जो है ना ये कोई एक शिप नहीं है, तो ये है एक एयरक्राफ्ट कैरियर जो कि बेसिकली मिलिट्री वालों का ही होता है। और ऊपर आप देख सकते हो वहां पर कुछ बंदे खड़े हैं और एक सेकेंड भाई एक बंदा मैं कंफर्म हूँ बाइनोकुलर से ही देख रहा है यहाँ वहाँ। वो बात अच्छी कि उसने अभी तक हम लोग को स्पॉट नहीं करा है, अगर वो लोग कर लेते तो यहाँ पर जो मिलिट्री वाले जो स्नाइपर लेकर खड़े हैं वो अभी तक हमारे ऊपर अटैक करते। तो बाकी यहाँ पर भी और कुछ बंदे, कुछ जेट्स यहाँ पर मेरे को नजर आ रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा खतरनाक है। ऊपर से यहाँ पर एक बहुत बड़ा कार्गो प्लेन भी है। लेकिन गाइस यार आप लोग को यहाँ पर ना बंदे नहीं नजर आते रहेंगे। तो ना मैंने आप लोग को एक चीज़ दिखाता हूँ, इस बाइनोकुलर के अंदर एक तगड़ा सा फीचर है। तो अभी जितने बंदे आप लोग को दिखाई नहीं दे रहे थे वो सारे बंदे यहाँ पर देखना शुरू हो चुके हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो भाई साहब कितने सारे यहाँ पर बंदे।
तो यार साफ साफ सी बात यार मुझे नहीं जाना चाहिए, लेकिन गाइस यार मैं जाना इसलिए चाह रहा हूँ क्योंकि आप लोग को पता है यार मिलिट्री के पास बहुत तगड़े नेक्स्ट लेवल के वेपन्स होते हैं। तो मैं कंफर्म हूँ कि उस एयरक्राफ्ट के अंदर ना एक नेक्स्ट लेवल के वेपन्स हम लोग को मिलने वाले हैं, तो उसी को लेने को मैं जा रहा हूँ। वैसे गाइस यार ये काम थोड़ा सा बहुत ज़्यादा हार्ड है, इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क होने वाला है, लेकिन इसको करने में भी उतना ही मज़ा आने वाला है। अब यहाँ पर जो बैग आप देख रहे हो ये पूरा खाली पड़ा हुआ है, लेकिन हाँ आते वक्त इसमें बहुत सारे एडवांस वेपन होने वाले हैं, इतना विश्वास तो है। तो लेट्स गो माइकल, फटाफट से अभी सीधा चलते हैं उसी एयरक्राफ्ट पर और जाकर देखते हैं कि हम लोग क्या कर सकते हैं। और भाई साहब यार यहाँ पर ना गाइस मैंने एक चीज़ पहनी हुई है जिससे भाई हम लोग एयर एकदम आराम से ले सकते हैं। तो ये जो सिलेंडर है ना भाई ये तो नॉर्मली पहनना ही पड़ता है। फिलहाल के लिए हाँ फटाफट से अभी तैरते हुए चलते हैं। अब मैं ना यार नीचे से ही जाने वाला हूँ, अगर गाइस मैं ऊपर तैरूंगा ना तो कंफर्म है कि मिलिट्री वाले के बंदे कोई ना कोई हम लोग को स्पॉट कर लेंगे और सीधा वहां से दे धनाधन गोली बजा देंगे, जिससे भाई हम लोग यहाँ पर ही मर जाएंगे, तो कोई भी चांसेस नहीं बनने वाले। फिलहाल हाँ कुछ भी यहाँ पर समझ नहीं आ रहा है कि हम लोग बराबर जा रहे हैं कि नहीं। एक बार शायद से मैं ना ऊपर आकर देख लेता हूँ, अगर मैं प्रॉपर सीधा जा रहा हूँ ना तो कोई दिक्कत नहीं, नहीं तो यार यहाँ वहाँ रास्ता मुझे करना पड़ेगा लेफ्ट राइट। तो लेट्स गो, यहाँ पर धीरे से मैं देख रहा हूँ। तो चलो गाइस यार हम लोग ना बहुत ज़्यादा करीब पहुंच गए, तो फटाफट से इसी तरह से तैरते हुए चलते हैं वहां पर। All right so guys let's go, हम लोग पहुंच चुके हैं उस शिप के एकदम नज़दीक। और थोड़ा सा भाई साइड से निकलना ही बहुत ज़्यादा हमारे लिए सेफ रहेगा, क्योंकि भाई इस शिप के जो पंकड़ पंकड़ी है वो कितने ज़्यादा बड़े हैं भाई, गलत हो अगर वो चालू रहते तो। अब एक काम करते हैं, यहाँ पर ना मुझे एक प्लेटफॉर्म नज़र आ रहा है, तो फटाफट से मैं सोच रहा हूँ ना इसी के ऊपर चले जाते, क्योंकि अगर मैं इसके ऊपर चढ़ गया ना एक बार तो शायद मैं शिप के अंदर एंट्री कर सकता हूँ। लेकिन वेट, यहाँ पर मुझे देखना भी होगा, अगर पता चला कोई मिलिट्री का बंदा यहाँ पर ही हो तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। तो एक बार ना मैं चेक कर लेता हूँ। तो वैसे गाइस वो देखो एक बंदा मेरे को नजर आ चुका है, लेकिन एक चीज समझ में नहीं आ रही, वो बंदा स्वॉट का है। मिलिट्री के भाई शिप में स्वॉट का बंदा क्या कर रहा है? जैसे कि आप लोग को यहाँ पर दिख रहा होगा भाई साहब यार पानी जिस तरह से हम लोग को ऊपर नीचे कर रही है ना, उसके वजह से मैं यहाँ से हिल नहीं सकता हूँ। बस एक बार वो बंदा यहाँ से निकल जाए ताकि मैं इस शिप के अंदर एंट्री तो कर लूँ। ऑल राइट, तो गाइस यार वो जो बंदा है ना इस ब्रिज के ऊपर अभी चल रहा है, तो मैं क्या सोच रहा हूँ यार यहाँ से चढ़ जाओ क्या? एक मिनट, अगर उसने हम लोग को स्पॉट कर लिया ना तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन कोई ना, चलो मैं काम करता हूँ यहाँ पर ना चढ़ जाता हूँ और फटाफट ना यहाँ पर देख लेता हूँ। ओ भैंस की आँख, वो ऊपर ही खड़ा है। अच्छा उसने शायद से यार नीचे की तरफ देखा नहीं ना। एक सेकंड एक सेकंड, मैं एकदम कोने पे खड़ा हूँ। उसने अगर देखा होता तो पक्का वो भाई यार गोली चलाता, क्योंकि ऐसे कोई शिप के अंदर घुस नहीं सकता। और ये बात तो अच्छी कि उसने हम लोग को देखा नहीं है फिलहाल। हाँ और कोई यहाँ पर बंदे तो नहीं है, नज़र तो नहीं आ रहे। तो एक काम करते धीरे धीरे ना आगे की तरफ मैं वापस पानी के नीचे गिर गया, कोई ना कोई बात नहीं है, फटाफट से अभी आगे की तरफ चलते।
अरे एक सेकंड, अभी गाइस यार पहला ना ये निकाल देता हूँ मैं, क्योंकि यार इसकी वजह से भाई बंदे ना इजीली हम लोग को स्पॉट कर लेंगे, क्योंकि यार आप लोग देख सकते हो इसके आगे टॉर्च लगाई हुई है। तो फटाफट मैं ना इसको यहाँ पर ही उतार देता हूँ। ओके गाइस let's go. यहाँ पर मैंने स्कूबा टैंक और मास्क इन दोनों को यहाँ पर अच्छे से रख दिया है ताकि यार जाते वक्त हम लोग को लगने वाला है। फिलहाल अभी बढ़ते हैं क्योंकि अपना शिप के अंदर एंट्री हो चुकी है। अब यहाँ पर ना मुझे एकदम आराम से चलना है, क्योंकि आप लोगों को पता है स्टार्टिंग में हम लोग ने पीछे की तरफ एक स्वैट के बंदों को देख लिया है। तो बस आराम आराम से चलते हैं, क्योंकि अगर वो बंदे ने हम लोग को स्पॉट कर लिया तो दिक्कत आ सकती है। अब यहाँ से तो भाई अपनी एंट्री हो चुकी है और सामने की तरफ मैं कुछ आर्मर के यहाँ पर बॉक्स देख रहा हूँ। तो ये रहा गाइस, मैंने आप लोगों को क्या बोला था, इस शिप के अंदर पक्का वेपन के बॉक्स मिलेंगे। और यहाँ पर ये बॉक्स लॉक है, बगल में दो स्कूबा टैंक खड़े हुए। लेट्स गो भाई साहब, यहाँ पर कुछ ऐसे मिल चुके बॉक्स जो कि आप लोग देख रहे हैं पूरी की तरह से ओपन है। तो फटाफट देखते हैं इसके अंदर वेपन्स क्या क्या है। ओके ऑल राइट, तो गाइस यार इसमें वही वेपन्स मिले जो अपने पास सारे पड़े हुए हैं पहले से। तो एक काम करते पहले ना पिस्तल को हाथ में रहते, क्योंकि अगर समझो कोई बंदा अगर सामने आ गया तो उसकी खोपड़ी उड़ाने के लिए देरी नहीं करनी है। बट यहाँ पर मैंने बूम कट्टा हाथ में रखा है जो कि बहुत ज़्यादा शोर करने वाला है। वैसे वेट, यहाँ से मैं क्यों जा रहा हूँ, मैंने ना वहाँ पर भी एक सीढ़ी देखी थी। लेट्स गो, ये वाली सीढ़ी से भाई फटाफट से ऊपर की तरफ चलते हैं, क्योंकि अगर यहाँ से जाऊँगा तो शायद से एक सेकेंड एंट्री तो भाई हो जाएगी, लेकिन यार यहाँ से दिक्कत है कि, कि इन्होंने भाई इस पूरे सीढ़ी को केज से एक बंद कर दिया है। पूरी तरफ जालियों का भाई यहाँ पर गेट लगाए हुए है और यही शायद से मेन डोर रहेगा, लेकिन ये भी लॉक है तो मैं यहाँ से घुस तो नहीं सकता हूँ। और मैं चाहता भी नहीं खाली फुकट किसी को कुछ बात पता चले कि यहाँ पर कोई घुसा है बंदा। अगर समझो किसी मिलिट्री ने अपने को स्पॉट कर लिया ना तो गाइस यार बहुत बड़ा यहाँ पर राड़े हो सकते हैं, माइकल की यहाँ पर हैसियत ही उड़ा देंगे। वैसे एक मिनट, मैं इस रास्ते से ऊपर की तरफ तो आ चुका हूँ, मगर वहां पर देखो वो वही स्वॉर्ड बंदा है जो हम लोग को पहले दिख चुका था, तो उसके ऊपर ध्यान नहीं देते। और वैसे भी वो वहां पर सिगरेट पी रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। और वो देखो वहां पर टोटल दो स्वॉर्ड के बंदे, लेकिन छोड़ो यहाँ पर ना उन लोग का ध्यान नहीं, तो फटाफट आगे की तरफ बढ़ते। यहाँ पर शायद से स्विमिंग के कुछ यार बॉक्स है जिसके अंदर कॉस्ट्यूम वगैरह होंगे, तो इस पर ध्यान नहीं देना है, ध्यान हमें यहाँ पर वेपन बॉक्स के ऊपर देना है। तो यहाँ पर भी कुछ क्रेट्स पड़े हुए हैं, लेकिन सारे के सारे क्रेट लॉक है। और ये देखो ये यहाँ से हम लोग एंटर कर सकते हैं शायद से, लेकिन लेट्स गो गाइस, यहाँ पर और भी कुछ वेपन के बॉक्स पड़े हुए और ये वाला खुला है, तो इसमें से शायद ना मुझे कुछ ना गन्स मिलेंगे, फटाफट से चेक करते हैं। All right so guys here we go, finally हम लोग को इस क्रेट से कुछ तगड़े वेपन्स मिल चुके हैं। हालांकि यहाँ पर 90% सेम वेपन है जो अपने पास पड़े हुए हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ असल राइफल और साथ ही में मैं आप लोग को दिखाता हूँ एक शॉर्ट गन मुझे मिल चुके हैं जो कि बहुत ज्यादा एडवांस है, लेकिन दिक्कत यह है कि इसके अंदर भी भाई कोई एमो नहीं है। और यहाँ पर जितने भी सारे एमो पड़े हुए हैं ना ये मशीन गन के लिए, तो हाँ मैंने कुछ एमो को यहाँ पर कैरी कर लिए और बाकी दो गन्स हम लोग को मिल चुके हैं। बाकी हाँ पिस्तल लेते और एंट्री मारते अंदर की तरफ। वैसे पीछे मैं डायरेक्टली अंदर घुस चुका हूँ भाई, यहाँ पर ना देख कर आना है, मैं गलती कर रहा हूँ बट कोई ना, चलो अपनी एंट्री तो हो चुकी है। फटाफट से अभी चलकर देखते हैं और wait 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 यहाँ पर ना मेरे को कवर लेना होगा क्योंकि वहाँ पर मैंने एक बंदे को देख लिया है, जो कि मेरे को लग रहा है शायद से कोई जेट का मैकेनिक हो सकता है क्योंकि वो वैसे काम ही कर रहा है। बट हाँ यहाँ पर एक बार पीक होके देखते हैं तो यहाँ पर मैंने स्निक पीक तो मारा है और सामने मुझे एक मिलिट्री का बंदा दिख चुका है। और वेट, यहाँ पर मैं देख रहा हूँ सारे जेट रखे हुए हैं, वहाँ पर और एक बंदा है और एक मिलिट्री का बंदा तो शायद वहाँ पर चल बिल रहा है, बट कोई ना, हम लोग फटाफट उसके आने से नहीं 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 यार यहाँ पर मुझे वेट करना होगा। वेल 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 चलो गाइस, वो ना शायद से आगे की तरफ गए। वैसे तो बंदा यार जेट के उस साइड गए, तो ये तगड़ा मौका है कि हम लोग आगे की तरफ बढ़ सकते हैं। और एक सेकंड, मुझे ना यहाँ से कुछ दिख नहीं रहा है। वेट, यहाँ पर मैं जंप लगाता हूँ, फटाफट से बैठता हूँ। भाई किसी का नजर नहीं गया। और वो देखो भाई साहब यार, यही मेरे को देखना था, वो बंदा ना इस जेट के यहाँ पर ही हलचल कर रहा है। और अभी दिक्कत की बात यह है कि वो यहाँ से अगर राउंड मारते हुए आया तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। वैसे मैं उसको ना ध्यान से देख रहा हूँ और जो भाई साहब यार मैं सोच रहा हूँ वही हो रहा है यार। भाई साहब ये बंदा पागल है क्या यार, यार आराम से यहाँ से टर्न ले ले। ओके गाइस, यहाँ पर ना मुझे पता नहीं था कि मैंने ना एक मास्क को भी कैरी करा है, तो मैंने ना अभी उस मास्क को पहन लिया है। और एक मिनट, ये बंदा अभी यहाँ पर आ चुका है, तो ये सही मौका है क्या मेरे को यहाँ से निकल देना चाहिए। तो फटाफट से चलते हैं और ये वाले आर्मर बॉक्स के पीछे जाके एक बार छुप जाते हैं ताकि कोई देख ना ले। Let's go. भाई माइकल थोड़ा सा यहाँ पर डर क्यों रहा है यार, बिंदास कर काम को। बट हाँ चलो कोई ना गाइस, वो वाला बंदा आगे की तरफ चल गया। अब एक काम करते फटाफट से इसके पीछे चलते। अब यहाँ पर गाइस यार देखो, मैं ये काम को धीरे इसलिए कर रहा हूँ यार क्योंकि यहाँ पर अगर मिलिट्री वालों को थोड़ा भी शोर गया ना, वेट ओके ओके कोई ना, चलो वो बंदा वहां पर गए। और हेलो, इसके अंदर मेरे को एक स्नाइपर दिख रही है भाई साहब, इसको मेरे को पहले लेना है। लेट्स गो गाइस यार, फाइनली मुझे इस क्रेट से एक बहुत तगड़ी एडवांस स्नाइपर राइफल मिल चुकी है, जिसके अंदर मैं देख रहा हूँ कुछ 50 एमोस पड़े हुए हैं। तो भाई ये बहुत तगड़ा सीन है। तो भाई चलो अभी आगे की तरफ निकलते फटाफट से। अर्रा ओ, ओ wait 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 भाई जाकर मेरे को छुपना होगा। बहस क्या कोई मिलिट्री वाला आ रहा था ना, तो मैं confirm, shit shit shit, timing भाई साहब जो टाइमिंग से हम लोग ने काम करा है ना, अगर इसको भाई नजर आ गया रहेगा या इसने शक करा भी होगा। नहीं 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 बिल्कुल नहीं, इसका अंदाजा नहीं था। जिस तरह से हम लोग भागे ना चूहे की तरह भाई साहब, सही में अगर देख लेता तो बात अभी तक यहाँ पर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती। और एक मिनट, ये वही सीढ़ी है ना जो ऊपर आ रही थी, जो पहले हम लोग ने देखी थी। तो ये देखो भाई साहब, यहाँ पर पूरा एकदम जाली लगा कर रखा हुआ है। बट दोबारा हम लोग को वहां पर ही पीछे जाना है, क्योंकि यहाँ से गाइस ना मैंने देख लिया है कि हम लोग आगे की तरफ ना बढ़ सकते हैं। और यहाँ पर सामने मुझे और एक सीढ़ी नजर आ रही है। बाकी यहाँ मेरे को कुछ और एमोस चाहिए, यहाँ पर पूरा बैग भरकर जाने, बाकी और कुछ नहीं। ऑल राइट, तो यहाँ पर दो बंदे खड़े हैं। वैसे इन लोग भी सिगरेट वगैरह ही पी रहे, लेकिन मैं निकल सकता हूँ क्योंकि यार इन लोग की नज़र नहीं है पीछे की तरफ, तो मैं यहाँ पर आराम से आ चुका। और चलो भाई साहब यार थोड़ा अंदर की तरफ चलकर ही बैठ जाते।
ताकि किसी को कोई दिक्कत नहीं और हम लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं। ओके सो गाइस मुझे इन क्रेटों से काफी सारे यहाँ पर एमओ के बॉक्स मिल चुके हैं, जिसके अंदर भाई पूरे के पूरे बुलेट लोडेड है और ये सारे एडवांस बुलेट है जो कि भाई मैंने आधे अपने गन में भी लोड कर दिए और साथ ही मैं बस अभी बैग में भर रहा हूँ और इसके बाद हम लोग निकलते हैं यार। बहुत एमओ यहाँ पर मैंने कलेक्ट करे, अपनी बैग भी अभी फुल होने वाली है, तो जितने हैं अभी उतने सारे कैरी करते हैं। ऑल डन, यहाँ पर सारे एमओ को मैंने अपने बैग में कैरी कर लिया है, तो अभी निकलते भाई साहब। तो गाइस यार देखो, मैं तो सीधा शिप से अभी निकल रहा हूँ क्योंकि यार अपना काम तो हो चुका है और मुझे यहाँ पर किसी मिलिट्री बंदे से भाई पंगे लेने के शौक नहीं है। मगर ना मैं कब से यहाँ पर ना नोटिस कर रहा हूँ, मुझे यहाँ से ना बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन का शोर आ रहा है। तो एक काम करते हैं ना, फटाफट ये सीढ़ी को पकड़ के ऊपर की तरफ एक बार चलकर देख ही आते हैं। यहाँ से व्यू नहीं मिल रहा था और एक सेकेंड, ये तो वही वाला ही पैंजर है ना। एक मिनट पहले यहाँ पर ना कवर लेते हैं ताकि मैं सारा कुछ यहाँ पर देख लूँ आराम से। तो वेट यार, ये वाला तो टैंक सेम डिट्टो वही है जो हम लोग ने मिलिट्री बेस से निकाला था, मतलब चोरी करा था यंगटन माफिया के लिए, और ये डिट्टो वही टैंक यहाँ पर दोबारा बनाया जा रहा है। और मुझे क्या लग रहा है पता है यार, इस एयरक्राफ्ट में ना पैंजर, टैंक और भी बहुत सारे ऐसे जैसे वेपन्स वगैरह है ना बने जाते हैं, इसलिए तो भाई इसका नाम एयरक्राफ्ट है। और ये बात अभी मेरी कंफर्म हो चुकी है कि मिलिट्री वाला का जितना भी कुछ सीन होता है, जो भी वेपन्स वगैरह बनाते हैं वो यहाँ पर ही बनाते हैं। तो यार अगर ये शिप का एक भाग है तो इतना कुछ देखने को मिल चुका है, जेट वगैरह, तो समझ लो अगर मैं इस पूरे शिप को देख लूँ, मतलब एक्सप्लोर कर लूँ, तो हम लोग को क्या क्या देखने को मिल सकता है। तो इसलिए अभी काम करते हैं यार, आगे थोड़ा बढ़ते, अगर हम लोग को कुछ और चीज़ मिल जाएगी। ओह एक मिनट, मिलिट्री ना देखने को मिले बस वो काम है। तो भाई साहब यार देखो गाइस, अभी मुझे आगे जाना है तो एक तो वेट करना पड़ेगा जब तक ये बंदा यहाँ से ना निकले, और मुझे नहीं लगता है कि ये बंदा यहाँ से निकलने वाला है क्योंकि शायद ये यहाँ पर पोजीशन पर होगा, या तो भाई साहब ये जा भी सकता है। तो बस देखते थोड़े दो मिनट के लिए कि ये बंदा कर रहा क्या है। दो मिनट से भी ऊपर का टाइम हो चुका है, लेकिन अभी तक ये मिलिट्री ऑफिसर यहाँ से बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है। तो अभी गाइस देखो दो ऑप्शन बचता है, एक तो मैं इसका वेट करता हूँ जब तक ये यहाँ से जाता नहीं है, या तो दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर मैं इसको अंदर की तरफ बुलाऊं और शायद इसको मैं टेक डाउन कर दूं तो, लेकिन इसके लिए मेरे को यहाँ पर कुछ शोर वगैरह करना होगा। और एक मिनट, मेरे पास कुछ है क्या पड़ा हुआ वैसे? ऑल राइट, तो यहाँ पर मेरे पास ना एक टीयर गैस है, और समझो अगर मैंने टीयर गैस को यहाँ पर डाल दिया तो उसके स्मोक की वजह से इसको शायद से यार कुछ ना कुछ असर होगा, और ये पक्का यहाँ पर कुछ होगा यार। तो एक काम करते, वेट नहीं करते, फटाफट से ना इस कोने में मैं टीयर गैस को एक नहीं लगभग दो और एक डाल देता हूँ। फिलहाल चलो यहाँ पर मैंने पूरा स्मोक कर दिया और आप देख सकते हो उस बंदे के ऊपर ना असर होना स्टार्ट हो चुका है। तो मैं एक काम करता हूँ, थोड़ा सा ना दूर जाता हूँ ताकि मेरे ऊपर कोई असर ना हो। ओके ऑल डन, तो आप देख सकते हो उस बंदे की भाई वहां पर लाश बिछ चुकी है और मैं अभी ये बाहर की तरफ, ओ hello, wait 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 wait, यहाँ पर तो भाई पूरी मिलिट्री की फोर्स आकर खड़ी हो गई सामने की तरफ। वेट, मेरा वेपन कहाँ पर है? एक काम करते हैं, इनके नए वाले कुछ वेपन को ट्राई करते हैं। और एक मिनट, पक्का सीन क्या हुआ है?
मुझे शायद किसी ने तो देखा था, मैं अभी चलकर एक बार देख रहा हूँ भाई साहब, अभी तो लड़ाई होगी होगी। फ़िलहाल यहाँ पर एक बंदा है, ओ भाई साहब, यार गाइस कंफर्म इन लोगों को पता चल चुका है, तेरी भैंस की भाई निकल। भाई यार मिलिट्री वालों को गाइस यार शक हो चुका है मतलब पता तो चल चुका है, अभी फायर भी हो चुका है। और इधर आवे तेरी ऐसी किसी ऐसी टकले। वैसे भाई यार यहाँ पर कवर लेना होगा, क्योंकि यार मैंने ना ना कोई आर्मर यहाँ पर पहना हुआ है। तो भाई यहाँ पर मुझे संभाल के फाइट करना होगा और वेट यहाँ पर अपनी राइफल को निकाल दे, ताकि इसके अंदर भाई 200 बुलेट होते हैं या 100 बुलेट। तो भाई साहब अभी दे दनादन चलाता हूँ। वैसे मिलिट्री वालों से भाई पंगे हो चुके हैं तो अभी यहाँ पर दिखाना पड़ेगा। और एक मिनट, कोई तो नीचे से मार रहे, तुम्हारी ऐसी की तैसी भाई तुम पैंसर नहीं बनाओगे। भाई साहब यार ये लोग अगर इतने सारे टैंक, एक मिनट ये सिलेंडर को फोड़ देता हूँ ताकि भाई वो पैंसर भी डिस्ट्रॉय हो जाएगा। और एक मिनट स्वॉट के बंदे भाई तुम पहले शामाट खाओगे। और एक मिनट भाई बनते तो आते ही जा रहे, भाई कवर लो कवर लो कवर लो। फ़िलहाल गाइस यार यहाँ पर मैंने मिलिट्री के बंदों को भाई टेक डाउन कर लिया, लेकिन अभी भी ना कहाँ कहाँ से भाई बंदे चुप कर मार रहे और एक सेकंड में तेरी बैस की आग भाई खत्म, इसको तो टेक डाउन कर दिए। और भी बंदे, ओ एक मिनट, यहाँ पर एक बंदा है जो कि भाई इसको मैंने अभी इतनी गोली मारी लेकिन कुछ फायदा नहीं। लेकिन एक सेकंड गाइस यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ अब पूरा यहाँ पर डिस्ट्रॉय कर देते भाई सब कुछ भी नहीं यहाँ पर चीज बचाऊँगा, सारे जेट बिट वगैरह सब कुछ फोड़ दूँगा। लेकिन चलो यहाँ पर मैंने कुछ देर के लिए शांति तो बरका के रखी हुई है। और भाई साहब यहाँ पर सारों को मैंने मार दिया कि इतनी मिलिट्री यहाँ पर पड़े हुए, यहाँ से बहुत सारे मिलिट्री अंदर से आ रहे थे। और ये देखो भाई यार मेरा शक एकदम गारंटी था भाई, मिलिट्री वाले के बंदे सारे यहाँ से आ रहे हैं, आ जाओ आ जाओ आ जाओ भाई सबको फोड़ूँगा, तुम्हारी ऐसी के जैसे आ जाओ। भाई साहब बहुत बड़ा यहाँ पर मैंने तांडव को कर लिया। तो मैं क्या सोच रहा हूँ अभी ना निकलते, क्योंकि अलार्म वगैरह बज रहे, सारे मिलिट्री अभी अलर्ट होंगे। और हेलो भाई इन लोग ने तो ये वाला गेट ही बंद कर दिया यार, इसको कैसे खोलूं अभी मैं? एक सेकंड शायद से यार नहीं यार कोई असर नहीं हो रहा है। अब यहाँ से मेरे को निकलना होगा शायद से, और मुझे यहाँ पर देखकर सोचकर चलना होगा। तेरी ऐसी की तैसी भाई निकल ले भाई यार, मिलिट्री वालों यार खाली फुकट पंगे मत लो। एक मिनट यार, तुम्हारे इससे भी तगड़े मेरे पास शॉटगन पड़े हुए भाई, तुम्हारे वेपन लेके अभी तुम्हें दिखाता हूँ। चल बे तेरी, ओ भाई ये शॉटगन से भाई सब यार आग निकल रही थी ना शायद से। एक मिनट, भैंस की आग तेरी खत्म भाई, इससे तो आग निकल रही है। एक बंदे को भाई शॉट दे दिया, बंदा खत्म हो। एक मिनट, तेरी ऐसी की तैसी भाई निकल। वैसे इसको पड़ा नहीं लेकिन इसको पड़ा है, और तेरी भैंस की आग यार इस शॉटगन को मैं ज्यादा वेस्ट नहीं करना चाह रहा हूँ। भाई साहब यार ऊपर से भी आ रहे क्या बंदे, तुम्हारी ऐसी की तैसी भाई निकल लो। यहाँ पर कुछ पाइप से जिससे भाई पूरी गैस लीक हो रही है, अगर उस पर गोली पड़ गई तो समझ लो खाम तमाम पूरा शिप उड़ सकता है। वैसे अभी ये वाले भाई सब यहाँ से एग्जिट लेते डोर से, और वो तेरी भैंस की आग भाई खाली पकड़ मत मारो यार। एक मिनट यहाँ पर कवर लेते भाई यार, नहीं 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 मैं तो बाहर ही आ गया भाई साहब कवर के नाम पे भाई निकल लो निकल लो निकल लो। जितने यहाँ पर मैं टेक डाउन करने की कोशिश कर रहा हूँ भाई कर सकता हूँ। फिलहाल यहाँ पर थोड़ा सा भाई वेट करते क्योंकि भाई साहब बहुत ज़्यादा गोली हम लोग को पड़ चुके हैं। और मैं ना यहाँ पर ये व्हीकल को देख रहा हूँ यार, ये मेरे हिसाब से कुछ बाहर ही जा रहा है। वो तेरी भैंस की अब इसको इसको तो मैंने टेक डाउन कर लिया, वहाँ पर एक कंस्ट्रक्शन कर रहा है, इसको भी निकालता हूँ और तेरी ऐसी की तैसी भाई एक मिनट बूम कट्टा निकालो। बैस के ये लोग बूम खाने के लायक के, एक मिनट आजा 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 भाई, कहाँ पर जा रहा है? तेरी ऐसी की तैसी। वैसे ये बूम कट्टा नहीं है, एक मिनट तो इस बार बूम कट्टा आ चुका है तो बैस की बूम। यार खत्म, बूम खाने के लायक के ये लोग है। फ़िलहाल यार ये मेरे हिसाब से समझ में नहीं आ रहा कि ये चीज़ है क्या, तेरी ऐसी की तैसी बूम। भाई क्योंकि यार ये देख रहा हूँ ना भाई साहब, ये व्हीकल के अंदर ना सारे मिसाइल लगे हुए हैं और ये एक टाइम पे पंद्रह मिसाइल शायद से छोड़ सकता है। वैसे कोई तो बंदा आ सका है और एक मिनट यार, अभी इस बार यार बूम नहीं काम आएगा, फटाफट से अपनी असल राइफल को निकालो। और इस बार गाइस यार मैं बाहर की तरफ़ आ चुका हूँ और क्योंकि अभी मुझे लगता है कि इन मिलिट्री वालों को मैं ईजिली टेक डाउन कर सकता हूँ और एक सेकंड तुम्हारी शॉर्ट गन निकाल के बैस किया कदम। आजा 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 गंजे, तेरे को भी ले लेता हूँ। फ़िलहाल यार यहाँ पर अभी थोड़ा सा मेरे को सेफ़ थोड़ा खेलना होगा और मैं क्या सोच रहा हूँ ना अभी गाइस यार देखो मैं यहाँ से जंप मारकर जा सकता हूँ, लेकिन ऐसा करना अभी ना मेरे लिए बहुत ज़्यादा पॉसिबल नहीं, क्योंकि अगर स्नाइपर लोग ने अगर मेरे को स्पॉट तो करा है तो वो लोग पानी में इजीली मेरे को टेक डाउन कर सकते हैं। तो इससे अच्छा है मैं ना अपना रास्ता बनाते हुए यहाँ से निकलता हूँ इस शिप से। तो यहाँ पर कोई जेट है तो मैं यहाँ से जेट से निकल सकता हूँ यार, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन हाँ मेरे को अगर एक बार मेरी बोट दिख जाए ना तो मैं सीधा वहाँ से निकलने की कोशिश करता हूँ। और भाई साहब कोई तो आ चुके हैं भाई, बहुत सारे मिलिट्री के बंदे आ रहे हैं। एक मिनट कवर लूँ कि अभी क्या करूँ यार, समझ में नहीं आ रहा है। यहाँ पर एक जेट तो पड़ा हुआ है और wait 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 मेरे को अभी कवर लेना ही पड़ेगा क्योंकि यार अभी कवर ही सबसे इंपॉर्टेंट है। फाइनली गाइस यार रास्ते बनाते हुए मैं बहुत ज्यादा आगे की तरफ आ चुका हूँ और वेट फाइनली वहां पर मुझे अपनी बोट नजर आ चुकी है जो कि काफी ज्यादा यहाँ से दूर है और मैं अभी यहाँ से जा नहीं सकता क्योंकि मिलिट्री वाले आ चुके हैं। तो अभी यार कुछ तो दिमाग लगाना पड़ेगा इस शिप से एस्केप करने के लिए। तो अपने पास शॉर्ट गन पड़ी हुई है, एक मिनट थे। ओ शिट भाई मैंने गलती से मिसाइल पे फायर कर दिया क्या? भाई मिसाइल पे फायर कर दिया, यहाँ पर एक जेट खड़ा था भाई, वो जाकर पानी में गिर गया। हेलो, ये वेपन सही में यार बहुत ज्यादा खतरनाक शॉटगन है यार। और फिलहाल गाइस यार करूँ तो करूँ क्या, एक मिनट थोड़ा सा आगे निकलता हूँ क्योंकि एक जगह पर खड़े रहने से भाई मिलिट्री वालों को पता चल जाएगा और तेरी ऐसी की तैसी भाई निकल। ओके तो गाइस यार कुछ स्नाइपर है जो यहाँ से हम लोग को टेक डाउन करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अपने पास इनकी भाई स्नाइपर है तो मैं इन लोगों को यहाँ से ही टेक डाउन कर दूंगा। और चलो भाई साहब यार इन तीनों को भी यहाँ पर मैंने टेक डाउन कर दिया। और एक मिनट यहाँ पर कुछ सोल्जर आ चुके हैं, लेकिन मैं एक काम करता हूँ ना, सबकी यहाँ से मत्ते घुमा देता हूँ। Let's go. ऊपर किया कुछ तो ब्लास्ट हुआ और भाई यार मुझे ना अभी ओ शिट पैंजर आ रहा है भाई सब, निकलो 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 भाई। अगर पैंजर वाले ने गोली छोड़ दी तो भाई समझ लो अपना डेथ कंफर्म है। फिलहाल के लिए यार पैंजर वाला हटेगा नहीं, अपने पीछे आने की कोशिश कर रहा है वो तो। अच्छा मैंने यहाँ पर कवर लिया है। गाइस मैं क्या सोच रहा हूँ यार, फटाफट जाकर ना मैं सीधा जाकर अभी बैठ रहा हूँ उस अपने जेट में, क्योंकि वही सबसे ज़्यादा अभी मेरे को ऑप्शन दिख रहा है। तो यहाँ पर कुछ सोल्जर आ रहे हैं भाई साहब, इसको मैं मार तो नहीं सकता यार, इसको फोड़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और भाई अभी कुछ शायद से आरपीजी आई थी यार कैसे करूँ समझ में नहीं आ रहा है। देखो यार मैं कर तो सकता हूँ, उस जेट में जाकर बैठ तो सकता हूँ। पैंजर काफी ज्यादा पास में आ चुका है और एक मिनट ये बंदा बाहर उतर चुका है इन लोग का, तेरी ऐसी की तैसी भाई निकल ले भाई। काली बुगड़ पैंजर से बाहर निकल के गलत करा है इस बंदे ने। अभी एक काम करते हैं गाइस यार, फुल टाइम है अपने पास यहाँ से सीधा निकलने के लिए, और तेरी भैंस की तू भी आ जा भाई। सबको यहाँ पर पीटूंगा भाई, किसी ने तो आरपीजी तो छोड़ा था, लेकिन कोई ना, अब ये सही समय है इस जेट में जाकर बैठने का। तो फटाफट अभी चलकर इस जेट में बैठते हैं। पता नहीं मैं इस जेट को उड़ा पाऊंगा कि नहीं, लेकिन यार मुझे कुछ भी करके उस बिल्डिंग से और बंदे निकलने से पहले यहाँ से निकलना है। तो चलो भाई यहाँ पर हम लोग जेट के अंदर बैठ चुके हैं और थ्री टू वन, ये जेट स्टार्ट क्यों नहीं हो रहा है? हेलो ऑल राइट, चलो गाइस यार यहाँ पर जेट तो स्टार्ट हो चुका है और मुझे कंफर्म पता था इस जेट के अंदर भाई कुछ ना कुछ वेपन लगे होंगे। तो एक सेकंड यार, जाते वक्त तुम्हारी भैंस के भाई सबको डिस्ट्रॉय करूंगा। वैसे जेट की स्पीड बहुत ज्यादा मेरे को लग रही है भाई, नीचे गिर जाऊंगा। Hello hello wait wait wait, भाई आराम से पीछे की तरफ करते। वैसे अभी तो कोई बंदे निकले तो नहीं, लेकिन एक मिनट यहाँ पर मिसाइल है। अब तेरी भैंस के भाई तू खा लेगा। Let's go. यहाँ पर भाई सारा तबाह करके जाने वाला हूँ, क्योंकि इनके पास कोई भी ऐसी चीज नहीं रखनी है जिससे भाई ये लोग हम लोग के ऊपर कभी ना कभी अटैक कर सकते हैं। और एक मिनट, ये वाला भी हेलीकॉप्टर को मैं सोच रहा हूँ उड़ा ही दूंगा। तेरी भैंस की भाई साहब यार मिसाइल ना यार लॉक नहीं कर पा रहे उस पर भाई, लेकिन कोई ना यहाँ पर कुछ है जो इसको मैंने एम करा है और इस गाड़ी को फोड़ने की मैं कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन भाई साहब वहां से और कुछ बंदे आ रहे हैं और ये लोग आरपीजी छोड़ रहे हैं। भाई अभी ये जेट फूट जाएगा। फटाफट से मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से निकल रहा हूँ। भाई तुम्हारी भैंस के भाई पंगे मतलब मैं मार दूंगा सही में। Let's go, यहाँ पर ज्यादा सोचते नहीं, फटाफट से टेक डाउन करते हो और नहीं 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 नहीं, लेट्स गो भाई जंप। ओ भाई फाइनली फाइनली हम लोग ने भाई साहब यार सही में एस्केप तो कर लिया है, लेकिन अब इस जेट को उड़ाते हुए लेकर चलते सीधा लॉस सैंटोस। भाई साहब क्या तगड़ा एस्केप हम लोग ने यहाँ से करा है। But let's go guys, finally हम लोग ने मिलिट्री वालों से तो भाई बच गए, लेकिन पता नहीं मिलिट्री वाले शायद हम लोग के पीछे आ भी सकते जेट लेकर, लेकिन इसलिए तो मैंने पूरा वहां पर डिस्ट्रॉय कर दिया। लेकिन कोई ना, फटाफट से पहुंचते लॉस सैंटोस को, क्योंकि इसकी जो स्पीड है वो 300 के किलोमीटर पर आवर से चल रही है भाई, और तगड़ा जेट मिला है। अब चलते सीधा। All right so guys here we go, finally हम लोग पहुंच चुके हैं लॉस सैंटोस सिटी में, लेकिन एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हुई है यार। उन मिलिट्री वालों ने पुलिस डिपार्टमेंट को फोन करके बोल दिया कि लॉस सैंटोस में एक जेट घुस चुका है, तो उस पर अटैक कर देना है। बाकी हाँ वो लोग तो अलर्ट हो चुके हैं, साथ में लॉस सैंटोस के मिलिट्री वाले भी अलर्ट है। अब यार मुझे इस जेट को कहाँ तो लैंड करना होगा, और मैं चाहता हूँ गाइस यार इस जेट को ना अपने पास ही रखे, क्योंकि यार ये सही में बहुत ज़्यादा स्पीड भी है और ऊपर से यार बहुत ज़्यादा पावरफुल भी है। तो भाई साहब यार अभी मेरे को समझ नहीं आ रहा कि मैं इसको लैंड कहाँ पर करूँगा। फिलहाल हाँ यहाँ पर ना मैं लॉस सैंटोस सिटी के यार ऊपर बहुत ज़्यादा उड़ा रहा हूँ, क्योंकि यार यहाँ पर आप देख पा रहे हो जो पुलिस वाले वो पीछे लग चुके हैं। वैसे अभी तो कोई नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन हाँ बीच बीच में हेलीकॉप्टर भाई यहाँ पर आ रहे हैं, और अभी तक भाई लॉस सैंटोस की मिलिट्री वाली तो नहीं आई है। अगर वो लोग आ जाएंगे तो वो लोग जेट लेकर आएंगे, फिर तो भाई बहुत तगड़ा यहाँ पर वॉर हो सकता है। लेकिन यहाँ पर ना मैं क्या करूँ अभी समझ में नहीं आ रहा है, इसको लैंड कहाँ पर करते हैं।
फ़िलहाल मेरे दिमाग में ना एक तगड़ा प्लान है, क्यों ना हम लोग इस जेट को लेकर सीधा चलते भाई साहब यार ट्रैवर के एयरपोर्ट में और वहाँ पर ही चलकर इसको लैंड कर देते। लेकिन यार जब तक मामला शांत नहीं होता है तब तक मेरे को इसको अपने हवे में उड़ाते रहना होगा। लेकिन कोई ना, चलो चलो अभी ना यहाँ से थोड़ी से आगे चलते हैं, क्योंकि अगर गाँव साइड जाऊँगा तो पुलिस वाले वहाँ पर कम आएँगे, तो फटाफट भगाते हुए पहुँचते वहाँ पे। सो गाइस यार जितना मैं यहाँ पर ईजी करने का समझ रहा हूँ ये तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होते जा रहा है भाई यार। पुलिस वाले यहाँ पर भी पहुँच गए यार, सही में उन लोग का जो जीपीएस है वो हम लोग को क्या तगड़ा ट्रैक कर रहा है। वैसे यहाँ पर ना मैं एक काम करता हूँ, अपने पास मिसाइल लगे हुए एक दो को तो भाई यहाँ पर डिस्ट्रॉय कर देता हूँ। फिलहाल के लिए अभी मैंने मिसाइल तो चलाई ली, लेकिन यार वो मिसाइल कहाँ पर दूसरी तरफ गई है। मेरे को ना पहले एम लॉक करना होगा, लेकिन मैं अपने जेट को यार बराबर से उड़ा नहीं पा रहा हूँ। यार इस जेट की ट्रैक्शन जो है ना वो बहुत ज़्यादा फास्ट है, तो इसके वजह से। लेकिन चलो इस बार तो भाई पक्का लगने वाला है दोनों को एक साथ। एक मिनट भाई यार कैसे मारूं इन लोग को, बहुत डिफिकल्ट हो रहा है। जैसे मैं अपने जेट को घुमाता हूँ ये लोग भी अपने हेलीकॉप्टर को घुमाते हैं, लेकिन चलो गाइस यार इस बार तो अपना एम प्रॉपर है और ये हेलीकॉप्टर भाई डिस्ट्रॉय नहीं हुआ यार। शिट यार मैंने अभी पूरा एम लॉक करके मारा था, लेकिन हाँ आप लोगों को पता है वो लोग भी अपने हेलीकॉप्टर को एकदम मस्त तरीके से घुमा दे। लेकिन अभी मैं बहुत ज़्यादा पक चुका हूँ यार, मैं सोच रहा हूँ यार मैं ना पूरे हाइट पे लेकर जाता हूँ और तेरी ऐसी की तैसी भाई यार नहीं बच गया वापस। ओके सो गाइस इस बार पूरा हेलीकॉप्टर को यहाँ पर मैंने एम ले लिया और ये भाई साहब पहले हेलीकॉप्टर को तो हम लोग ने डिस्ट्रॉय कर दिया है। अब जो दूसरा हेलीकॉप्टर था उसको डिस्ट्रॉय करते हैं और फिर सीधा यहाँ से निकलते हैं, क्योंकि यार जो हेलीकॉप्टर है ना वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर नजर लगाकर रुका हुआ है और एक मिनट सामने से आ रहा है और ये वैस की आग बहुत बुरी तरह से पिटने वाला है। तेरी ऐसी की तैसी भाई, दो रॉकेट इसके पीछे जा रहे हैं और ये लो भाई ये भी खत्म बंदा। Let's go. अब गाइस यार मैं क्या सोच रहा हूँ यार इस जेट को लेकर ना बहुत ज्यादा दूर की तरफ भगते जाते हैं, क्योंकि यार पुलिस वाले बिल्कुल पीछा नहीं छोड़ने वाला। और अब भी ना थोड़ा मामला शांत हो चुका है यार, उन लोग ने मेरी जीपीएस को यार खो चुके हैं, लेकिन कोई ना हेलीकॉप्टर आने से पहले मैं सोच रहा हूँ, देखो भाई साहब साइड से हेलीकॉप्टर आ चुका है, तो फटाफट एक काम करते हैं ना थोड़ी सी हाइट के ऊपर चले जाते हैं, मतलब यार एक लेवल पकड़ते हैं जहां पर हेलीकॉप्टर भी अपने जीपीएस को यार ट्रैक नहीं कर पाएगा। तो फटाफट मैं ना पूरे आसमान की तरफ इसको भगाते हुए लेकर जा रहा हूँ, ताकि यार देख सकते हो आप पीछे एक हेलीकॉप्टर उड़ रहा है, लेकिन उसको पता नहीं बिल्कुल वो पोजीशन भूल चुका है। तो let's go यार, जितना हो सके उतनी देर के लिए अभी एक हाई एल्टीट्यूड पर ही उड़ते रहते हैं। फाइनली हमारे पीछे से पुलिस वाले हट चुके हैं। तो यार इस बार ये बहुत ज्यादा तगड़ा टाइम है कि हम लोग अपने जेट को पूरी नीचे की तरफ लेकर चलते हैं और इस बार यार मुझे लैंड भी कराना होगा ट्रेवर के एयरपोर्ट में। तो मैं ना बहुत ज्यादा करीब पहुंच चुका हूँ ट्रेवर के एयरपोर्ट के लिए, तो फटाफट अपनी जेट को नीचे की तरफ करते हैं और यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है अगर जेट अपना ऐसा नीचे जा रहा है। गाइस यार आप लोग देख सकते हो पाँच सौ की स्पीड से ही जा रहा है, छह सौ भी कवर कर लेगा, लेकिन जैसे यहाँ पर टाइम आएगा भाई साहब हम लोग पूरे जेट को सीधा कर लेंगे। ऐसा भाई ये जेट ना सही में बहुत ज्यादा नेक्स्ट लेवल है। फिलहाल गाइस यार मैं आप लोग को दिखाता हूँ, ये देखो ट्रेवर का जो एयरपोर्ट है वो साइड में ही हम लोग पहुंच चुके हैं। तो बस अभी मुझे प्यार से इस रनवे पर आराम से एकदम लैंड करवाना होगा। ओके सो फाइनली हमारी जो लैंडिंग है वो होने वाली है। यहाँ पर टायर्स को नीचे कर लेते हैं और यहाँ पर स्मूथ लैंडिंग हो जाए। Let's go, हम लोग ने जेट को एकदम स्मूथ तरीके से यहाँ पर लैंड कर लिया है। और भाई साहब मानना पड़ेगा यार माइकल बहुत खतरनाक जेट को उड़ाता है। फिलहाल के लिए अभी मैं सोच रहा हूँ कि इस जेट को लेकर ना इस वेयरहाउस के अंदर ही लगा देता हूँ, बट हाँ इसको आराम से घुमाना होगा। बाकी ये जेट इसके अंदर जाएगा कि नहीं?
यार मेरे को नहीं लग रहा है ये फिट होने वाला है, क्योंकि यार इसकी पंखड़ी मतलब यार कितनी ज़्यादा फैली हुई है। और एक सेकेंड ये गया तो है अंदर की तरफ, लेकिन नहीं भाई साहब यार ये देखो ये पीछे का जो आ रहा है ना ऊपर की तरफ, ये अड़े जा रहा है उसको, तो नहीं कर सकते भाई साहब। अभी मैं क्या सोच रहा हूँ थोड़ा सा अंदर डाल देते और फिर ना हम लोग यहाँ से उतरते, तो बस यार इतना ठीक है। फटाफट से गाइस उतरते, अब सीधा निकलते भाई अपने घर के लिए, क्योंकि यहाँ पर सारा काम हो चुका है। बाकी हाँ ड्राइवर को ये बारे में पता नहीं है, लेकिन अगर ड्राइवर को ये चीज़ पता चल जाएगी तो वो पक्का अपने ऊपर बहुत ज़्यादा भड़कने वाला है। लेकिन कोई ना, निकलते यहाँ पर कोई गाड़ी वगैरह अगर मेरे को मिल जाए तो मैं प्यार से निकल जाऊंगा यार। ओके गाइस, तो अभी मुझे लेस्टर का फोन आया हुआ था और लेस्टर ने मुझे कॉल पर यह बात बताई है कि लॉस सैंटोस में नॉर्थ यंगटन माफिया आ चुका है। तो लेस्टर और यंगटन माफिया दोनों भी अभी एक साथ ही में बैठे हुए हैं। तो लेस्टर ने मुझे एक लोकेशन दी है, वहां पर मुझे पहुंचना है, लेकिन यहाँ पर कोई गाड़ी वाले अपनी गाड़ी को रोक ही नहीं रहा है, कोई लिफ्ट ही नहीं देने का नाम है। भाई साहब यार आप रोकोगे? ये देखो भाई ये भी अपने निकल चुके हैं बोट को लेकर। अब हाँ गाइस यार यहाँ पर ना लेस्टर ने मेरे को एक बात बताई है कि आज यंगटन माफिया को सारी सच्चाई बता देंगे जो हम लोग ने बनाई है, ताकि यार यंगटन माफिया आज कुछ ना कुछ फैसला लेगा और डेविड और डग्गन को ख़त्म कर देगा। तो भाई साहब यार बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है कि मेरे को जाकर देखना है कि यंगटन माफिया का क्या रिएक्शन होने वाला है। और अभी मुझे यहाँ पर माफिया थोड़ा बनना ही पड़ेगा, तेरी ऐसी की तैसी भाई निकल ले भाई, कोई गाड़ी देने का यहाँ पर नाम नहीं ले रहा। और चलो भाई दोनों को अपने बूम से उड़ा दिए और फटाफट यही गाड़ी को लेते हैं और सीधा निकलते जहाँ पर लेस्टर ने मेरे को बुलाया हुआ है। फिलहाल फटाफट से इन गाड़ियों को भाई यहाँ पर ही डम कर दे इन बॉडी को, वैसे भी यहाँ पर कोई नोटिस नहीं करेगा, क्योंकि आप लोग को पता है गाइस यार ये जो एरिया है ये थोड़ा सा ऐसे ही भाई गुंडे मवाली का एरिया है, तो यहाँ पर पुलिस वाले ज़्यादा ध्यान नहीं देते। तो फटाफट से अभी यार मेरे को जाना पहले कपड़े शॉप में, क्योंकि यार वहाँ पर जाकर पहले अपने कपड़ों को चेंज करते हैं। आप लोग को पता है यार हम लोग पुलिस के कपड़े में, तो भाई यार माफिया शक करेगा ऐसे कैसे हो गया। तो चलते फटाफट और देखता हूँ मैं यहाँ पर कहाँ पर पास ही में कोई क्लोथ शॉप है कि नहीं। ऑल डन, तो यहाँ पर मैंने अपने कपड़ों को चेंज कर लिया है, मगर यार यहाँ पर जो दाढ़ी और बाल है ना ये निकल ही नहीं रही है। तो अभी यार इसको निकालने के लिए मेरे को सैलॉन जाना पड़ेगा और अभी इतना टाइम भी नहीं है, तो फटाफट अभी गाड़ी में जाकर बैठते हैं और सीधा निकलते। वेट, यहाँ पर पुलिस वाला कर क्या रहा है? अबे एक सेकेंड सेकेंड भाई साहब यार आप लोग को याद है एक बॉडी तो भाई पैसेंजर सीट पे पड़ी हुई है, मैंने उसको बाहर निकाला ही नहीं और अभी जो पुलिस वाला है उसको चेकिंग कर रहा है। एक काम करते हैं निकल लेते भाई, यहाँ पर रुकना सेफ नहीं। अभी दूसरी गाड़ी यहाँ पर देखना पड़ेगा यार कहाँ पर मिलेगी। फिलहाल तो यहाँ पर एक मिनट होटल है, नहीं नहीं ये मोटेल है, तो चलो यहाँ से गाड़ी हम लोग को मिल जाएगी। तो फटाफट से एक, किसी एक गाड़ी को उठाते और सीधा निकलते। इम्पॉसिबल है इसको करना, क्योंकि यार यहाँ पर ना कुछ कुछ बंदे जो अपने बाहर निकल के यहाँ पर सिगरेट पी रहे, तो इनमें से इन लोग की गाड़ी तो होने वाली है। लेकिन हाँ यहाँ पर एक गाड़ी सिंगल खड़ी है, तो अभी इसको ही चलकर फटाफट से एक बार चेक करती है, ये लॉक ना हो तो भाई साहब ये लॉक थी, लेकिन माइकल अपना थोड़ी भाई यहाँ पर देखने वाला है। भाई साहब यार कांच ही तोड़ दिया। और एक मिनट, सारों का ध्यान तो चले गया, बस क्या किसी को फोन मत करके बताना। एक मिनट, नहीं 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 भाई देख रहे हो किसी को फर्क ही नहीं है, वापस वो सिगरेट पी रहा है फोन करने के बावजूद। फिलहाल के लिए भाई फटाफट ना अभी गाड़ी को भगाते हुए चलते हैं। यार सही में मानना पड़ेगा यहाँ के जो बंदे ना बहुत ज़्यादा क्रेजी है। ये देखो, और एक मिनट गाड़ी को साइड से, यहाँ पर दो लाश पड़ी हुई है, यहाँ पर ऑफिसर भी है, लेकिन भाई इस किसी को कुछ नहीं फर्क है भाई, इसलिए तो भाई इसे सैंडी शोर बोला जाता है। और ट्रैवर का गाँव है तो भाई ऐसा ही होना है। लेकिन चलो अभी ज़्यादा वेट नहीं करते। वेट गाइस, मैं ना सोच रहा हूँ यहाँ से शॉर्टकट मारूँ ताकि यार मैं ना फटाफट से उसी लोकेशन पर पहुंच जाऊंगा। So here we go, finally हम लोग पहुंच चुके हैं उसी लोकेशन पर, या कहने जाओ तो नॉर्थ यैंकटन माफिया का लॉस सैंटोस में नया वाला घर। और यहाँ पर ये लोग गेट खोल लो भाई साहब, एक काम करते घुस जाते। वैसे भी अपने को कोई कुछ कहेगा नहीं क्योंकि हम लोग नॉर्थ यैंकटन माफिया के खास जो है। और यहाँ पर मैं पहुँच चुका हूँ। वेल मैं सामने देख रहा हूँ नॉर्थ यैंकटन माफिया की लीमो खड़ी है, फटाफट से उतर दे और चल कर मिलते। शायद वो लोग यहाँ पर इसी घर में रह रहे। और बाकी यहाँ पर देख सकते हो सामने की तरफ वो जो टैंक है वो वहाँ पर खड़ा है। यहाँ पर यंगटन माफिया का हेलीकॉप्टर भी है और बगल में यहाँ पर सारे सिक्योरिटी भी खड़े हैं। तो भाई साहब यहाँ पर वेट नहीं करते, या पूछ लूँ क्या इससे? वैसे भी यार घर पे बुलाया तो शायद यार घर पे होगा यंगटन माफिया। दौड़ते हुए चलते भाई क्योंकि बहुत ज़्यादा लेट हो चुके हैं पहले ही, तो फटाफट यार चलते और देख लेते। अब मैं घर के अंदर तो आ चुका हूँ लेकिन समझ में नहीं आ रहा कि ऊपर जाना है कि यंगटन माफिया और लेस्टर नीचे है। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले इसी रूम को चेक करते। तो मैं आ चुका हूँ अंदर की तरफ और लेट्स गो। यहाँ पर मैं देख रहा हूँ अपना जो यंगटन माफिया है वो सोफे पे बैठा हुआ है और आगे की तरफ लैपटॉप के साथ लेस्टर लगा हुआ है। और एक सेकेंड, वो देख रहे हो उसने बगल में वो जो सीढ़ी खड़ी करी है उस सीढ़ी में वही वीडियो रिकॉर्डिंग है जो हम लोग ने बनाई है। और यहाँ पर मैं यंगटन माफिया से बात करूँ क्या? वैसे नहीं यार, यंगटन माफिया अभी भी मैं देख रहा हूँ बहुत ज़्यादा सैड है, लेकिन हाँ जल्दी यहाँ पर वो जो वीडियो प्ले होगा फिर सारा का सारा यहाँ पर किस्सा ख़त्म होने वाला है। फिलहाल एक काम करते हैं, मैं चलकर इस चेयर पर बैठ जाता हूँ ताकि यार मेरे को भी तो देखना है लेस्टर ने किस तरह से वीडियो को बनाया हुआ है। तो अभी चलो वेट करते हैं बाकी। ऑल राइट गाइस, यहाँ पर लेस्टर अपने काम पे लगा हुआ है और जो यंगटन माफिया है ये पूरा अभी शॉक्ड में है। और बस इसने हम लोग को एक ही क्वेश्चन करा है कि उसका जो बंदा था जो प्रूफ लेकर आने वाला था उसके बारे में भी कोई पता नहीं है। फिलहाल यहाँ पर शायद से लग रहा है लेस्टर का हो चुका है, तो अभी ये शायद इसको ऑन करने वाला है। और चलो यहाँ पर लेस्टर ने क्लिप को चालू कर दिया है, तो अभी इसको देखते हैं और यंगटन माफिया का क्या रिएक्शन होने वाला है वो भी पता चलेगा। वीडियो तो चलना यहाँ पर स्टार्ट हो गई है। तो यहाँ पर देख सकते हो पहली क्लिप लेस्टर ने यहाँ पर स्टार्ट कर दी है। और ये आर्ट गैलरी म्यूजियम की जो आप लोगों को पता है ऑक्शन की थी, जहां पर डेविड और डग्गन आए थे। और ये भाई साहब डग्गन बॉस के ऊपर कैमरा है। फिलहाल गाइस ये वही बंदा है जो यंगटन माफिया का बेटा है। और यहाँ पर देख रहे हो लेस्टर ने एडिटिंग क्या कमाल करी हुई है भाई, गोल्डन मंकी के ऊपर पूरा फोकस दिया है। और ये रहा डेविड चो। तो ये भाई कुछ ट्यूसडे की वीडियो है। तो यहाँ पर ये वाली तो वीडियो खत्म हो चुकी है, तो दूसरी शायद से ऑल राइट, तो मुझे पता था अपनी वाली होगी जो हम लोग ने डायमंड कसिनो में यहाँ पर रिकॉर्ड करी थी। तो यहाँ पर देख सकते हो शेख के साथ डग्गन डेविड है। और यहाँ पर भी देख रहे हो लेस्टर ने क्या तगड़ा एडिटिंग करा है, गोल्डन मंकी के ऊपर पूरा फोकस था। और बाकी आप लोग को पता है कि यंगटन माफिया के बंदे ने बताया था कि डायमंड कसिनो में दो ऐसे बंदे आ चुके हैं जो कि गोल्डन मंकी स्टैचू को सेल कर रहे हैं। तो पूरा डाउट अभी डेविड और डग्गन के ऊपर गया हुआ है। तो भाई साहब यार तगड़ा लेस्टर ने यहाँ पर क्लिप को एडिट करके ज्वाइन मारा है। तो भाई खत्म अभी डेविड और डग्गन। लिटरली गाइस यार तीसरी बार ये क्लिप चल रहा है टीवी पर और मैं देख देख कर पक गया और येलो फायर कर दिया। भाई टीवी गई। भाई यंगटन माफिया। लेस्टर का लैपटॉप भी उड़ा दिया। वैसे यहाँ पर उठकर बात करते यंगटन माफिया भाई बहुत ज़्यादा यहाँ पर गुस्से में आ चुका है क्लिप देखकर। एक सेकंड उसके गार्ड्स तो भाई आराम से बैठ कर देख रहे हैं। वैसे चलो, एक बार यंगटन माफिया हम लोगों को कुछ बता रहा है, सुनते इसकी बात को। ऑल राइट तो गाइस यहाँ पर मेरी यंगटन माफिया के साथ बातचीत हो चुकी है और यंगटन माफिया ने आज के आज फैसला लेने का सोच लिया है कि डेविड और डग्गन को खत्म करना है। तो इसलिए भाई साहब यार यंगटन माफिया अपने स्पेशल गार्ड्स को यहाँ पर फोन करके बुला रहा है। बाकी यहाँ पर मैं आप लोगों को बता रहा हूँ यार यंगटन माफिया ने सही में यार गुस्से में आकर लेस्टर का लैपटॉप भी तोड़ दिया है, साथ ही में ये टीवी को भी तोड़ दिए और जो बैठे हुए बंदे थे यार उनको भी कूटा है उसने, सही में इतना कूटा है कि वो अभी खड़े होकर काम करने में लग चुके हैं। लेकिन हाँ यंगटन माफिया ने यहाँ पर मुझे अभी एक टास्क दिया हुआ है, वो जाकर मेरे को करना है। यंगटन माफिया ने मुझे जो चीज़ बताई है वो मैं आप लोगों को चलते चलते बताता हूँ। ओके तो गाइस यार मैं तो बाहर आ चुका हूँ, लेकिन अभी मुझे निकलना है सीधा डग्गन बॉस और DAVID CHO के मैंशन के पास और वहाँ पर जाकर मुझे पहले देखना है कि उनकी जो आर्मी है वो कितनी है और कहाँ कहाँ पर खड़ी है, क्योंकि यार हम लोग सीधा भी फाइट करने वाले हैं। इसलिए यंगटन माफिया ने मुझे पहले बोला कि जाकर स्पाई करना है। तो अब यार इतनी बड़ी गाड़ी लेकर जाना तो यार बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। वैसे यहाँ पर इतनी तगड़ी बाइक खड़ी है तो क्यों ना भाई इसी को यूज़ करते हैं, क्योंकि यार बाइक से जाने के लिए यार मज़ा जो आएगी वो बहुत ज़्यादा फट्टे आएगी। लेकिन हाँ आप लोग को एक चीज़ मैं बताता हूँ, आज ये टैंक भी यूज़ होने वाला है, तो इसको तो मेरा मन कर रहा है चलाने के लिए, लेकिन देखते हैं अब यंगटन माफिया क्या कहता है। बड़ा सीधा बाइक को यहाँ से घुमाते हैं और फटाफट से चलते हैं। यहाँ पर भाई फुल पार्टी वगैरह चल रही है, इन लोगों को अभी तक कुछ पता नहीं चल रहा है कि अभी बहुत बड़ी वॉर होने वाले है। लेकिन हाँ सारे यहाँ पर अपने मस्त मस्ती में मगन है। बाकी आप लोगों को पता है यंगटन माफिया ने एक चीज़ फ़ोन करी थी, मतलब यार उसने अपने स्पेशल गार्ड्स को फ़ोन करा है और बोला है कि आने के लिए, और वो जो स्पेशल गार्ड है वो है जगरनॉट्स, जो कि गाइस यार सबसे पावरफुल फोर्स होती है। मतलब यार हम लोग उनके साथ ये फाइट को करने वाले, तो शायद डेविड और डग्गन बॉस का आज एंड होने वाला है। बट हाँ अभी मुझे फटाफट चलना है एक लोकेशन पर जहाँ से मैं उनके घर को एकदम इजीली टॉप कर देख सकता हूँ। Okay so guys here we go, finally मैं पहुँच चुका उसी जगह पर जहाँ पर हम लोग को पहुँचना है। बस अपनी बाइक को भी यहाँ पर साइड में लगाते हैं और फटाफट मुझे यहाँ से बस देखना है। एक मिनट बाइक गिर गई, बट हाँ छोड़ दो, यहाँ से मुझे देखना है कि डेविड और डग्गन का घर मेरे को यहाँ से दिखाई देता है कि नहीं। वैसे हाँ दिखाई तो दे रहा है, लेकिन इतना भी नहीं यार, इसका पूरा व्यू नहीं मुझे मिल रहा है। अब यार इसको करने के लिए मुझे करना क्या पड़ेगा यार, एक मिनट, वहाँ पर एक बहुत बड़ी क्रेन नजर आ रही है। चलो चलो भाई साहब यार दिमाग में तगड़ा प्लान आ चुका है। प्लान नहीं यार, कहने जाए तो यार मुझे अभी उस क्रेन पर जाकर चढ़ना है। वैसे मेरी बाइक उल्टी गिर गई यार, फटाफट सीधे हो जा। चलो भाई साहब अभी फटाफट से अपने बाइक को लेकर वहां पर ही चलते हैं। अब इस रास्ते से मैं जा रहा हूँ यार, रोड से जाऊंगा तो काफ़ी टाइम लगेगा, यहाँ वहाँ से घूमना पड़ेगा। फिलहाल हाँ भाई अपनी बाइक बनी है इस तरीके के रोड के लिए, तो यहाँ से फटाफट बस ऑल राइट। तो मैं आ चुका हूँ। दोबारा गिर गई भाई, छोड़ो यार क्या हो रहा है पता नहीं, कच्चे से रास्ते पे मैं बाइक लगा रहा हूँ इसकी वजह से। बट कोई ना, फटाफट से गाइस स्क्रीन के ऊपर चढ़ते हैं और शायद मुझे अभी इसके ऊपर से एक मस्त सा व्यू मिलने वाला है। तो let's go. Literally guys यार पूरा सीढ़ी चढ़ने को यहाँ पर मुझे दो मिनट से भी ज्यादा का टाइम हो चुका है, बट फाइनली जाकर हम लोग टॉप पोजीशन पर आ चुके हैं। लेकिन वेट, यहाँ पर और भी सीढ़ी है जो कि ऊपर की तरफ जा रहे हैं, तो मुझे जितना ऊपर जाना है उतना मैं जाऊंगा, क्योंकि यार जितना ऊपर से हम लोग को व्यू मिलने वाला है वो तगड़ा मिलेगा। तो फटाफट ये वाली शायद से मेरे को लग रहा है लास्ट लैडर है, तो फटाफट से चढ़ते इसके ऊपर भी। और ओके तो फाइनली हम लोग आ चुके हैं। अपने बायनोकुलर्स को निकाल दे और चलकर देखते कि डेविड चौ के घर पे आर्मी कितने खड़े हुए हैं। तो यहाँ पर मैं नजर मार रहा हूँ तो वेट, यहाँ पर सारे डग्गन के आर्मी खड़े हैं, लेकिन ये इतने सारे कम है। मतलब जब मैं पहले आया था तब कितने सारे थे, लेकिन यहाँ पर अभी मैं देख रहा हूँ तो भाई कुछ गिन के सात आठ दिख रहे। तो देखो नॉर्मल विजन में ना बंदे नजर नहीं आ रहे, तो इसको ना मैं थर्मल विजन में कर रहा हूँ और भाई साहब अब जाके मुझे पूरे घर के बंदे यहाँ पर नजर आ रहे हैं। ये देखो यहाँ पर कितने खड़े और ऊपर से कुछ कुछ घर के अंदर भी है, तो वो सारे मेरे को यहाँ पर दिख रहे। इन लोगों का जो हीट होता है ना इसकी वजह से, और फिलहाल थर्मल विजन यही काम करते हैं, तो एक मिनट में साफ भी देख सकता हूँ। तो यहाँ पर बंदे अभी शायद से मेरे को नजर आने लग चुके हैं यार, पहले दिख ही नहीं रहे थे, स्पॉट ही नहीं हो रहे थे। बट हाँ यहाँ पर ना मुझे इन लोग का ना एक प्रॉपर व्यू चाहिए बैक यार्ड का भी, तो यहाँ का भी मेरे को देखना है, क्योंकि यार इन लोग ने कुछ भी सेटअप करा होगा तो कैसे देखूंगा यार, क्योंकि यहाँ पर दूसरा और कोई चारा तो नहीं है। और एक सेकेंड, ये सेम क्रेन यहाँ पर भी खड़ी है, तो एक काम करते हैं ना फटाफट उसी क्रेन के पास चलते हैं और शायद वहां से ना मेरे को और भी व्यू आने वाला है। तो यार इस सीढ़ी को फटाफट अभी उतरते हैं और वहां पर ही चलते हैं। ऑल राइट गाइस, तो हम लोग आ चुके हैं दूसरे क्रेन पर, तो अभी इसको भी फटाफट से क्लाइंब करते हैं और चलकर अभी मैं देखता हूँ कि डेविड चौ के मैंशन में कितने सारे आर्मी यहाँ पर खड़े। तो यहाँ पर थर्मल विजन ही भाई चालू करना है, तो यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ अभी जाकर मेरे को साफ साफ नजर आ रहे। तो यहाँ पर कितने बंदे सारे खड़े हुए हैं। तो एक मिनट यार, यहाँ पर तो मैं देख रहा हूँ कोई पैंजर वगैरह तो खड़ा नहीं है, मतलब टैंक नहीं है, तो हम लोग इन लोग को ईजिली डिस्ट्रॉय कर सकते हैं यार। तो गाइस यार कुछ ही देर में यहाँ पर एक बहुत बड़ी वॉर छिड़ने वाली है, लेकिन यहाँ पर जो माइकल है ये पूरा लॉस सैंटोस सिटी का व्यू यहाँ पर मस्त ले रहा है। और भाई वहां पर अगर मैं देख रहा हूँ तो समुंदर है और क्या सही लग रहा है यार, ऊपर की तरफ चांद भी क्या मस्त सा नजर आ रहा है। बहुत ज़्यादा यार सही मजा आ रहा है यार यहाँ से ऊपर से। और एक सेकेंड वहां पर नीचे की तरफ आप गाइस देख सकते हो अपना भाई यंगटन माफिया आ चुका है अपने यहाँ पर गाड़ियाँ पैंजर लेकर। और एक मिनट हेलीकॉप्टर का भी यहाँ पर शोर हो रहा था ना। ऑल राइट तो वो देखो नीचे एक हेलीकॉप्टर भी आ चुका है, जो कि आप लोगों को पता है यंगटन माफिया का है। और ये लोग सीधा निकल रहे हैं वॉर करने के लिए। वैसे एक मिनट मेरे को नीचे जाना होगा तो फटाफट जंप ही मारते भाई, सब पैराशूट है अपने पास। तो लेट्स गो अभी फटाफट से चलते हैं। और शायद मेरे को लग रहा है यंगटन माफिया उस पैंजर में होगा तो उससे चलकर पहले बात करनी है। तो यहाँ पर मैं लैंड हो चुका हूँ मस्त तरीके से। फटाफट से अभी बैठते हैं अपने बाइक पर और सीधा चलते हैं नीचे की तरफ। ऑल राइट तो गाइस यार यहाँ पर सारा कुछ प्रिपेयर हो चुका है और माफिया अभी हम लोग को यही समझा रहा है कि आज की रात बहुत खतरनाक यहाँ पर वॉर होने वाला है, तो हमें किसी के ऊपर भी दया नहीं करना है, किसी भी माफिया के गार्ड के ऊपर। फिलहाल हाँ यंगटन माफिया ने मुझे ये चीज़ बताई है कि जो जगरनॉट्स के बंदे वो आने वाले कुछ ही देरी में, लेकिन तब तक हम लोग वेट नहीं कर सकते, हमें लड़ना तो पड़ेगा। लेकिन गाइस यहाँ पर दिक्कत है यार, ये वाला पैंजर ये भैंसा चला रहा है यार, मेरे को चलाना था, लेकिन चलो कोई ना, अपनी बाइक को लेते, क्योंकि अभी सीधा हम लोग निकलने वाले डेविड के मैंशन पर। बाकी आप देख सकते हो हेलीकॉप्टर भी हमारे साथ है, तो भाई ऊपर से भी फायरिंग और नीचे से हमारी फायरिंग। तो भाई चल बैठ जाए यार, ये बैठ क्यों नहीं रहा है? फाइनली जाकर अभी ये बैठ रहे इस टैंक के अंदर। और गाइस अभी हम लोग दोबारा निकलने वाले सीधा भाई डग्गन और डेविड के मैंशन पर। फिलहाल हाँ हेलीकॉप्टर ने अपनी फ्लाइट को ले लिए। अब गाइस यार चलते और देखते क्या होने वाला है। तो ये लोग सभी अभी मेरे पीछे पीछे फॉलो करने वाले हैं। वैसे हेडलाइट्स को बंद कर देता हूँ ताकि यार वहाँ पर ना शक किसी को नहीं जाना चाहिए। और एक मिनट, वो दो गाड़ी तो भाई यार साथ में चलना है, वैसे कोई ना, चलो वो लोग आ जाएंगे। लेकिन हाँ अभी यहाँ से हम लोग पहुँचने वाले पहले गेट पर। यार डेविड और डग्गन का ना ये वाले गेट से हम लोग जाने वाले थे, लेकिन यार यंगटन माफिया ने बोला कि यहाँ से पीछे से हमला जगरनॉट्स के बंदे करेंगे और हम लोग करने वाले सीधा सामने से। तो मैं तो पहुंच चुका हूँ यहाँ पर धीरे धीरे अपनी गाड़ी को भगाते हुए एकदम गेट के पास। फिलहाल ये लोग पहुंचे कि नहीं, एक बार आ जाओ यार। ओके ऑल राइट, तो जैसे कि आप लोग गाइस यहाँ पर देख सकते हो पैंजर आ चुका है, लेकिन ये हेलीकॉप्टर भाई इन लोगों को बिल्कुल अंदाजा नहीं कि हेलीकॉप्टर यहाँ पर उड़ रहा है, भाई किसी को पता ही नहीं चल रहा है। लेकिन कोई ना, अब डायरेक्टली मैं घुसने वाला हूँ, यंगटन आए या ना आए किसी को पता ही नहीं चले। तेरी भैंस के भाई खत्म। यहाँ पर मैं बूम निकाल रहा हूँ, लेकिन मेरे को बाइक को यहाँ पर ही साइड में लगाना है। फटाफट से अपनी गन को निकाल दे और आ जाओ भाई, तुम्हारी ऐसी की तैसी भाई सबकी हैसियत यहाँ पर खराब कर दूंगा तुम्हारी। ओ भाई यहाँ पर पैंजर है इन लोग के पास भी यार, मेरे को दिखा तो नहीं बाहर से, मतलब जब मैं स्पाई कर रहा था वैसे हाँ इन लोग ने अंदर की तरफ छुपा कर रखा है, लेकिन कोई ना। अबे यार ये भैंस की आग भाई पैंजर लेके अंदर नहीं आया, तेरी ऐसी की तैसी भाई निकल ले। वैसे यार एक मिनट मैं ही पैंजर को ले रहा हूँ, पैंजर लेकर भागा कहाँ पर बंदा? तो भाई साहब यार ये जो भैंसा यहाँ से फायर कर रहा है, भाई तेरे पास पैंजर है और तू यहाँ से फायर कर रहा है, क्या दिमाग है यार। एक काम करते हैं, मैं ही पैंजर को लेकर सीधा निकल रहा हूँ अभी। फिलहाल यहाँ पर देख रहे हो यंगटन माफिया अंदर की तरफ चले गए और भाई साहब उसको मैंने गिरा दिया। फिलहाल कोई ना, फटाफट चलो, अपने गार्ड्स भी यहाँ पर आ चुके हैं।
एक काम करते हैं यार, मेरे को अंदर जाने दो। Side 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 side. Okay तो मैं अंदर की तरफ आ चुका और अभी यहाँ पर पैंजर से भाई इन लोगों को पूरा डिस्ट्रॉय करने वाला हूँ, क्योंकि यार इन लोगों को भाई हम लोग मामूली लग रहे हैं और तुम्हारी ऐसी की तैसी भाई भाई साहब यार इनके ऊपर मिसाइल छोड़ रहा हूँ मैं, सबकी यहाँ पर खैर नहीं। फिलहाल हाँ यहाँ पर घर के ऊपर भी फायर करते हैं, क्योंकि डग्गन और डेविड पक्का यहाँ पर ही कहाँ पर होंगे। हमारे यहाँ पर गार्ड सारे लड़ने में लगे हुए हैं। फिलहाल अभी मैं उतरता हूँ क्योंकि मुझे गन से खेलना है यार, पैंजर से मजा नहीं आने वाला। और तेरी ऐसी की तैसी भाई खाली शॉट। वैसे चलो यहाँ पर मैंने इन लोगों को तो निपटा दिया है, अपने हेलीकॉप्टर पता नहीं क्यों नीचे आ चुका है, लेकिन कोई ना। चलो अभी यहाँ से मैं ना घूम फिरा कर जाने वाला हूँ, क्योंकि यार एक मिनट पहले मेरे को यंगटन माफिया को साथ में रहना, क्योंकि अगर यंगटन माफिया को कोई गोली मार देगा तो काली पकड़ यंगटन माफिया चले जाएगा। वैसे हाँ यहाँ पर देख पा रहे हो जो गार्ड्स है उन लोग ने बहुत सारे बंदे को यहाँ पर निपटा दिया है, लेकिन इसको भी मैंने चलो निपटा दिया। बाकी कहाँ पर गए यंगटन माफिया, लास्ट मैंने यहाँ पर ही देखा था। फिलहाल यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कुछ गार्ड्स अपने भी यहाँ पर मर चुके हैं, जैसे कि यहाँ पर देखो भाई दो गार्ड को बिछा दिए। और एक सेकेंड बाहर की तरफ लड़ाई हो रही है, यंगटन माफिया यहाँ पर आ चुका है भाई, इसको क्यों मार रही है गोली, कहाँ से पड़ रही है इसको गोली? तो गाइस यार जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हम लोग ने ये वाला बेस तो पूरा क्लियर कर लिया, लेकिन अभी जो बंदे है ना वो अंदर की तरफ है। और ये देखो यहाँ पर आना स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पर सबकी हैसियत भाई मैं खोलने वाला हूँ। भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ, जितने भी यहाँ पर इस भाई सारों को खत्म करूंगा। वैसे यहाँ पर मेरे को कवर भी लेना है। फिलहाल ये लोग अपने आगे आ जाए और यंगटन माफिया के गार्ड्स तो भाई तगड़े मार रहे। एक काम करते हैं, ये वाले दरवाजे को एक बार मैं खोलता हूँ, इसके अंदर एंट्री करता हूँ। वैसे अगर यहाँ से मैं जाऊंगा तो इन लोग को पता ही नहीं चलेगा। शॉर्ट गन को लेते हाथ में। ऑल राइट तो मैं आ चुका अंदर के। ये देखो तुम्हारी भैंस की आग भाई सब सबको भाई यहाँ पर टेक डाउन करने वाला हूँ। आ जाओ आ जाओ आ जाओ भाई, इन लोग को ना यार ऐसा स्कैम हो चुका है, इन लोग को पता ही नहीं कि यहाँ से कोई बंदा आने वाला है। और यहाँ से मैं आ गया और यहाँ पर जो शॉर्ट गन है वो पड़े ही जा रही है इन लोगों को, जिसमें से भाई यहाँ पर देख सकते हो आप लोग आग भी आएगी। अब इस भैंस की आग को भी देता हूँ फिलहाल के लिए। भाई साहब यहाँ पर शॉर्ट गन ज्यादा नहीं अभी चलेगी। यहाँ पर फटाफट मशीन गन को निकालते जो माफिया ने हम लोग को दिए हुए। और आ जाओ आ जाओ भाई साहब यार एक साथ में बहुत सारे बंदे आ रहे हैं, लेकिन कोई ना कोई ना यहाँ पर सबको भाई यहाँ पर टेक डाउन करेंगे। ओके सो गाइस यहाँ पर लास्ट बंदे को भी मैंने टेक डाउन कर लिया। और एक मिनट, ये डग्गन का मेन आर्मी है ना, और वेट तेरी ऐसी की तैसी भाई इसने कहां पर आरपीजी चलाई हेलीकॉप्टर के ऊपर। लेकिन वो बात अच्छी कि अपने हेलीकॉप्टर को यहाँ पर कुछ हुआ नहीं, लेकिन तेरी ऐसी की तैसी वो भागा कहाँ पर, शायद से वो घर के अंदर भागा रहेगा। लेकिन गाइस अभी मैं आप लोगों को बताऊं, यहाँ पर हम लोग ने सारे आर्मी को टेक डाउन कर लिया है, बट अभी भी अपने पास डेविड और डग्गन का कोई पता नहीं चल चुका है, तो उनके बारे में मेरे को पता करना है। वैसे हाँ वो शायद से घर के अंदर ही होंगे, कहाँ तो छुपे होंगे इतना तो मैं कंफर्म हूँ। तो चल कर अभी यंगटन माफिया को ये चीज़ बताते कि सारे गार्ड्स को यहाँ पर टेक डाउन कर लिए। तो अभी यंगटन माफिया और मैं दोनों भी जाने वाले घर के अंदर और जाकर डेविड और डग्गन को खत्म करने वाले, क्योंकि उसके गार्ड्स तो सारे यहाँ पर खत्म हो चुके हैं। ओके गाइस तो चार बज के छः मिनट हो रहे हैं और यहाँ पर ना मैं अंदर की तरफ देख रहा हूँ तो कोई भी मेरे को नजर नहीं आ रहा है, लेकिन इतना कंफर्म है कि डेविड डग्गन घर के अंदर कहाँ तो छुपा है। यहाँ पर यंगटन माफिया और हम दोनों ही अंदर की तरफ जा रहे हैं, तो फटाफट से आगे की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि एक मिनट यहाँ पर देखो गार्ड से, लेट्स गो, एक गार्ड है उसने पता नहीं कैसे नहीं देखा, लेकिन यहाँ पर अभी इन लोग की बैंड बजाना स्टार्ट कर दे। तेरी ऐसी की तैसी भाई निकल, आ जाओ आ जाओ आ जाओ भाई, किसी को यहाँ पर कुछ पता ही नहीं चल रहा है भाई, इन लोगों को सबको मैंने टेक डाउन कर दिया। बैस की आग देख रहे हो, भाई पीछे से अगर मैंने मारा तब भी इन लोगों को कोई पता नहीं चल रहा है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। भाई कैसे गार्ड है, डग्गन के गार्ड सही में बहुत ज़्यादा वीक है, लेकिन कोई ना, यहाँ पर यंगटन माफिया अभी कहाँ पर चला गया यार, ये कहाँ कहाँ पर ना बीच में भाग जाता है पता ही नहीं चलता है। लेकिन चलो कोई ना, आगे की तरफ बढ़ते और अभी ना मेरे को अंदर जाना है मैंशन के, जो कि मैं सोच रहा हूँ कि मेन गेट से ही चलते और एक सेकंड यहाँ पर देखो और एक गोचू खड़ा है, लेकिन इसको भी कुछ नहीं पता। दो गोचू है, कुछ भी नहीं पता चल रहा है भाई, कैसे बंदे समझ में नहीं आ रहे। ओके तो सारा बेस यहाँ पर मैंने क्लियर कर लिया है और यंगटन माफिया नीचे गया था भाई सारा देखने के लिए कोई बंदे है कि नहीं। वैसे हाँ यहाँ पर मैं आप लोग को ये दिखा रहा हूँ कि मैं घर के अंदर पूरा नज़र लगा कर देख रहा हूँ, लेकिन मुझे एक बंदा इस घर के अंदर नज़र नहीं आ रहा है। पता नहीं डेविड और डग्गन घर के अंदर है कि नहीं, लेकिन अभी ये टाइम तो है भाई इन लोग को जाकर मारने का। तो यहाँ पर ना मैं फटाफट ना इसके अंदर घुस रहा हूँ, तो इसको तोड़ते और एक बार चलकर देखते। तो यहाँ पर भाई साहब यार सारे बंदे कहाँ पर गए हुए हैं, मतलब घर के अंदर कोई बंदे ही नहीं है, सारे थे वो सारे बाहर रखे हुए थे, ऊपर की तरफ भी नहीं। बट हाँ इस घर के अंदर बहुत सारा वैसे रूम्स है, तो कहाँ ना कहाँ तो भाई वो लोग होने ही वाले। तो भाई साहब आ जाओ यंगटन माफिया अंदर की तरफ। ओके गाइस तो फाइनली हम लोग आ चुके हैं डेविड डग्गन के घर के अंदर। माफिया को मैंने सारा कुछ बता दिया है कि जो बंदे होते हैं वो सारे रूम के अंदर छुपे हुए होते हैं। तो अभी मैंने माफिया को बोला है कि वो वाला रूम चेक करने के लिए और मैं ये वाला करने वाला हूँ। तो चलो भाई माफिया फुल लगा कर करते हैं, लेट्स गो। माफिया वो वाला रूम चेक करने के लिए गए और मैं जा रहा हूँ ये वाला रूम चेक करने के लिए। फिलहाल यहाँ पर एम करते हुए जाएंगे तुम्हारी ऐसी की तैसी। और ये देखो गाइस क्या बोला था मैंने, बंदे यहाँ पर सारे भाई छुप कर अटैक करने वाले, बाहर से कोई नजर नहीं आ रहे थे, लेकिन ये सारे सोफा वगैरह के पीछे। और एक सेकंड अंदर की तरफ मैं आ चुका हूँ, रोल करते हैं। और एक सेकंड भाई यार इसकी तो एमओ ही खत्म हो गई, फटाफट से दूसरे निकालते हैं। चल चल तेरी भैंस की एक भाई तू तो खाएगा shot, let's go. All right तो बेस क्लियर, फटाफट से वहां पर चलकर देखता हूँ भाई माफिया बहुत ज्यादा बंदों को कूट रहा है यार, कब से मैं देख रहा हूँ वेपन भाई गोली की दे धनाधन आवाज आ रही है। बट हाँ यहाँ पर मेरे को देखना है माफिया को कोई गोली ना मारे। तो ऑल राइट तो मैं अंदर की तरफ आ चुका और भाई साहब ये देखो माफिया ने भाई सारों को बिछा दिया है। फिलहाल माफिया भगते हुए आगे की तरफ गए, भाई माफिया फुल जोश में है यार सही में, भाई माफिया को सारे मार रहे, बट कोई ना, चलो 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 यहाँ पर मैंने टेक डाउन कर लिया है बाकियों को। भाई साहब माफिया रिलोड में गए थे, यंगटन माफिया आराम से खेलना है यार सही में, बेटे के जोश में या खुद को ना मार दे। फिलहाल एक मिनट यहाँ पर सारों को तो चेक कर लिया है, ये वाला अभी रूम मेरे को चेक करने को लग रहा है। तो यंगटन माफिया एक काम करो आप ही चले जाओ भाई साहब, मैं तो नहीं घुस रहा हूँ, ताकि जो हो वो ये खुद देख लेंगे। फिलहाल भाई साहब भाई माफिया सीधा रैंडम फायर होते घुस रहे भाई यार, बंदे का यहाँ पर ऐसे थी बिगाड़ दी। वैसे चलो हम लोग ने शायद से नीचे का जो एरिया है वो क्लियर कर लिया है। तो फिलहाल गाइस यार मुझे क्या लग रहा है अभी ना हम लोग को ऊपर की साइड में जाना होगा। और भाई माफिया बंदों को भाई साथ में जला भी दे रहे हैं बॉम्ब वगैरह डाल के। यार इसका गुस्सा बिल्कुल शांत नहीं होने वाले सही में। माफिया थोड़ा आराम से काम करेंगे। वैसे अभी चलते ऊपर की तरफ और देख कर आते हैं। ओके सो गाइस यहाँ पर यंगटन माफिया और मैं दोनों भी सीढ़ी चढ़ते हुए ऊपर की तरफ आ चुके हैं। फिलहाल यहाँ पर बंदे डेविड चॉ, अरे यार यंगटन माफिया ने बंदे को स्पॉट कर लिया भाई, छुपा हुआ था, लेकिन कोई ना, चलो यहाँ पर टेक डाउन कर लिए। फिलहाल बस हो गया यंगटन माफिया, यहाँ पर सारे बंदे की मेरे को शोर आ रही है। फिलहाल मैं ये वाला रूम जाकर चेक कर रहा हूँ। यहाँ पर आ जाओ यंगटन माफिया, एक काम करते भाई, यंगटन माफिया सही में यार बिल्कुल भी नहीं सुनने वाला है यार, पूरे जोश में वो लड़ रहा है यार। यंगटन माफिया को कैसे बताऊँ यार, ऐसा जोश मत खो, नहीं तो अगर गलत सीन हो गया तो मर जाओगे। ओके तो यहाँ पर मैंने यंगटन माफिया को सारी बात समझा दी कि साथ में लड़ेंगे, ऐसा अकेले में नहीं जाकर लड़ना है, क्योंकि अगर गलती होगी तो बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता है। वैसे कोई ना, अभी ना मैंने ये रूम से बहुत ज़्यादा शोर सुना है, तो एक मिनट आराम से जाएंगे। और ये देखो भाई साहब यहाँ पर बंदे आना शुरू हो चुके हैं, सबको भाई टेक डाउन करना है फटाफट से, तेरी ऐसी की तैसी भाई निकल ले, ये चाले बिल्कुल भी नहीं चलने वाले भाई यंगटन के। ओ भाई ये देख रहे हो बंदा कहाँ पर छुप कर भाई लड़ रहा था, लेकिन चलो भाई साहब इसको अभी गेम बजा दिया। कहाँ पर गया यंगटन माफिया? पागल है क्या यार, सही में यंगटन माफिया यार बॉम्ब डाल दे रहा है, कभी भी बंदा अपना देख ही नहीं रहा है। वैसे चलो अंदर की तरफ चलते हैं, यहाँ पर कुछ गार्ड्स हैं, इनको भी टेक डाउन कर रहे हैं भाई। यंगटन माफिया खुद अकेला ही लड़ रहा है। वैसे एक मिनट, अपने पास भी तगड़ी शॉटगन है, इसको निकाल दे, तेरी ऐसी की तैसी भाई निकलो। वैसे सबको यहाँ पर अभी टेक डाउन करने का टाइम आ चुका है भाई साहब। शॉटगन यार सही में पावर है। ओ भाई मिनी गन आराम से माफिया भाई मेरे ऊपर चला रहे भाई, किस तरह का लड़ रहा है भाई तू, आराम से लड़ यार, इतना भी जोश मत खो बेट यार। वैसे यहाँ से कुछ शोर आ रहे, ये थे बंदे खत्म। यहाँ पर गाइस यार अपने को कुछ इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि अपने पास जो आर्मर है वो बहुत ज़्यादा नेक्स्ट लेवल के है। यहाँ पर कोई बंदा नहीं, एक ही बंदा था, उसको भी टेक डाउन कर लिए। फिलहाल यंगटन माफिया जिस तरह से भाई भाग रहे हैं ना यार, उसकी पकड़ को भाई मैं पकड़ ही नहीं सकता। अभी यहाँ पर कवर लेते, ओके ओके यहाँ पर ऑल राइट ओके। तो कुछ बंदे यहाँ पर भाई फायर कर रहे हैं और देख रहे हो भाई एक शॉटगन की भाई एमओ पड़ते भाई बंदे दो उछल चुके हैं। लेकिन कोई ना, यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ अभी ना बॉम्ब डालते हैं अंदर की तरफ, एक मिनट छोड़ देते, दरवाजा खोले भाई, गलती से अंदर भाई गए माफिया, हट जा यार, बहुत बहुत बड़ी गलती हो गई यार, माफिया बिल्कुल भी नहीं समझ पा रहे यार, बॉम्ब गिरे कुछ भी गिरे। एक सेकंड, तुम्हारी ऐसी की तैसी भाई खत्म। एक मिनट, यहाँ पर इस बंदे के ऊपर मैं छोड़ दे रहा हूँ एक ग्रेनेड और मैं निकल रहा हूँ बाहर की तरफ। भाई भाग भाग माफिया भाई, भागो भागो भागो। ओके ओके तो गाइस यार अंदर से दो बंदों की आवाज आ रही है और यहाँ पर हम लोग ने दिमाग लगाया, यंगटन माफिया ने भाई यहाँ पर गोलियों से दरवाजे को खोल दिया है, मैंने अपना ग्रेनेड डाल दिया है और बंदा भाई वहां पर टेक डाउन हो चुका है। फिलहाल एक बंदा बच गया। हेलो ऐसे कैसे भाई, तू तेरे पैर पे दो तीन गोली पड़ेगी और यहाँ पर एक ग्रेनेड डाल देते, बंदा खत्म। यंगटन माफिया कहाँ पर जाकर लड़ रहा है? अबे मुझे भी तो मारने दे भाई बंदों को। वैसे यहाँ पर भी सारे बंदे को टेक डाउन कर लिए। फिलहाल गाइस यार मेरे को लग रहा है यार मैंने सारे रूम को चेक करा है, लेकिन अभी तक यार डेविड डग्गन का कोई पता नहीं चल चुका है। भाई है तो है कहाँ पर बंदे ये दोनों?
यार ये लोग है कि नहीं घर पे? अभी मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मतलब इसके गार्ड्स तो सारे यहाँ पर है, लेकिन यार डेविड और डग्गन दोनों भी मेरे को इस घर में बिल्कुल नजर नहीं आए। ऑल राइट, तो गाइस यार यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पूरा तांडव हम लोग ने मचा दिया है भाई। बंदे नीचे से बहुत सारे यहाँ पर आ रहे हैं और ये सारे के सारे डग्गन के बंदे हैं। और यहाँ पर हमारे पास है मशीन गन, जिससे हम लोग भाई इन लोग सभी का भाई यहाँ पर चकनाचूर कर रहे हैं। वैसे जितने बंदे भाई साहब यार दे धनाधन गोली पड़ती जा रही है। भाई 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 यहाँ पर यंगटन माफिया भाई नीचे जाकर खुद लड़ने की कोशिश कर रहे हैं, भाई साहब बॉम्ब डाल रहा है। भाई यंगटन माफिया तेरा एम ही गलत है भाई यार, कहाँ पर भी बॉम्ब डाल रहे हैं भाई। बॉम्ब नहीं, ऐसे मोलोटॉल डाल दो ताकि सारे बंदे यहाँ पर खत्म होने वाले यार सही में। चलो फटाफट इनको भी टेक डाउन करते, थोड़ा सा भाई नीचे उतरते। और यहाँ पर आग लग चुकी है भाई बहुत बुरी तरह से। तो जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो डेविड चो अपनी जान को बचाते हुए अपने पर्सनल हेलीकॉप्टर से इस मैंशन से भाग रहे हैं। फिलहाल मुझे फटाफट बाहर निकल के इसको पकड़ना होगा। ओके तो गाइस सर जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो डेविड चो हेलीकॉप्टर में बैठकर निकल चुका है। वैसे भाई साहब ये हेलीकॉप्टर को मैं लेकर जाऊँ और एक सेकंड यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कुछ अलग ही गार्ड्स आकर यहाँ पर फायर कर रहे थे, तो ये शायद से वही जगरनॉट्स के बंदे हैं। लेकिन कोई ना कोई ना यहाँ पर एक काम करते, वो वाला हेलीकॉप्टर शायद से मेरे को लग रहा है डेविड चौ के हेलीकॉप्टर के साथ पीछे कर रहा है। लेकिन कोई ना मैं अपनी बाइक को लेकर फटाफट से निकलता है। अब यहाँ पर एक बात अच्छी कि यार अपना जो दोस्त है एक वो जा रहा है उसके साथ, तो यहाँ पर ना मेरे को ट्रैकिंग मिल रही है डेविड चौ के हेलीकॉप्टर का। बट कोई ना अंदर की तरफ भाई और ही बहुत बुरी तरह से जंग छिड़ चुके हैं। लेकिन कोई ना यार मैं फटाफट अपने बाइक को भगाते हुए पीछे करता हूँ, जो आप मैप पे देख पा रहे हो जो ट्रैकर है वो यहाँ पर दिखा रहे हैं। तो फटाफट यहाँ से बाहर निकलते हैं और चलते हैं अभी भाई जो हेलीकॉप्टर जहां पर गया हुआ है। तो जैसे कि आप लोग अभी यहाँ से देख सकते हैं तो हम लोग एकदम मस्त सा व्यू ले सकते हैं। तो मुझे बस फॉलो करना है क्योंकि अपना जो एक हेलीकॉप्टर है वो एकदम मस्त सा उसका पीछा कर रहा है। तो भाई साहब यार फटाफट से चलते हैं अभी। तो फाइनली गाइस यार हम लोग ना एकदम बहुत ज्यादा मस्त है यहाँ पर स्पॉट कर पा रहे हैं उसको। लेकिन यार एक सेकेंड, वो क्या चीज हो गई भाई, अपना हेलीकॉप्टर डिस्ट्रॉय हो चुका है शायद से। मेरे को एक मिनट देखने दो। वैसे हाँ यार वो तो अपने वाले हेलीकॉप्टर है और यार मैं कहाँ पर जाकर भिड़े जा रहा हूँ। और भाई साहब यार वो जो अपना हेलीकॉप्टर है वो जाकर फिल्म सिटी के अंदर गिर चुका है। लेकिन कोई ना यार छोड़ो, अभी मेरे को ध्यान रखना है डेविड चौक हेलीकॉप्टर के ऊपर। बट कोई ना अभी मैं एकदम मस्त तरीके से उसको फॉलो कर रहा हूँ। तो यहाँ पर ना गाइस यार मेरे पास कोई भी गोली नहीं जो मैं चला कर यार उसको टेक डाउन कर सकता हूँ। लेकिन यार अगर मैं ऐसा करूंगा तो मेरा यहाँ पर भाई स्पॉट पूरा खो जाने वाला है। लेकिन कोई ना चलो मैं एकदम करीब तो हूँ उस हेलीकॉप्टर का, लेकिन मैं फॉलो तो करने वाला हूँ। वो देख रहा हूँ डेविड चौ जा कहाँ रहा है। तो गाइस यार अभी ना मैंने पूरा स्नाइपर का एम लगा कर रखा हुआ है और इस बार ना मैं चाह रहा हूँ कि उस हेलीकॉप्टर को टेक डाउन करने की कोशिश करूं। तो यहाँ पर दो गोली तो मैंने भेड़ दी है और एक गोली शायद से अगर लग गई ना तो पक्का हेलीकॉप्टर डिस्ट्रॉय होने वाले है। लेकिन एक मिनट यहाँ पर चला थे भाई साहब यार वो काफी ज्यादा दूर निकल चुका है, ऐसा करना गलत सीन है। फटाफट से अपने बाइक को लेकर दोबारा फॉलो करते हैं डेविड चौक हेलीकॉप्टर को। तो गाइस यार जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो डेविड चौ ना अपने हेलीकॉप्टर को लेकर काफी ज्यादा आगे निकल चुका है। और यहाँ पर मैं अभी एक ब्रिज पर फंस चुका हूँ, लेकिन कोई ना चलो यार मैं ना यहाँ से निकाल सकता हूँ अपने बाइक को। फिलहाल गाइस यार आप लोग को मैं सही में बताऊँ यार लिटरली डेविड चौ ने यार यंगटन माफिया के गार्ड को सही में यार हवे पे ही मार दिया। मतलब यार पता नहीं उसने कौन सा भाई वहां पर बुलेट फायर कर दिया कि हेलीकॉप्टर ही डिस्ट्रॉय हो चुका था। भाई उसके ऊपर आरपीजी लगी थी तब भी कोई नहीं हुआ था सीन। लेकिन अभी आप देख रहे हो भाई साहब यार डग्गन के और डेविड के पास ना दोनों के पास तगड़े वेपन है, लेकिन यार डग्गन बॉस मेरे को घर पे नहीं देखने को मिला। लेकिन हाँ डेविड चौ जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, अभी पता नहीं वो हेलीकॉप्टर को लेकर कहाँ पर जा रहा है, लेकिन मैं ना यार बहुत ज़्यादा करीब पहुँच चुका हूँ। तो अब ये शायद से ना बहुत ज़्यादा हाइट नीचे आ चुके हैं, तो ये ना शायद यहाँ पर लैंड करने वाला है। बट कोई ना यहाँ पर ना मेरे को अपनी बाइक को यार एकदम ध्यान से चलाना है, और मैं कहाँ पर जाकर भिड़े जा रहा हूँ यार, मैं गलती से उसका पोजिशन भूल जाऊंगा। लेकिन कोई ना यहाँ पर इसको भी मेरे को तोड़ना पड़ेगा। तो चलो गाइस यार फाइनली मैं गेट को तोड़ के आगे की तरफ तो आ चुका हूँ, लेकिन अभी तक मेरे को कोई अंदाजा नहीं कि डेविड चौ भाई साहब अपने हेलीकॉप्टर को लेकर कहाँ पर जा रहा है। बट चलो जहां तक वो जा रहा है मैं वहां तक उसको फॉलो करने ही वाला हूँ। ऑल राइट तो गाइस यार जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जो हेलीकॉप्टर है वो शायद से अभी नीचे की तरफ आ रहा है और मैं यहाँ पर देख रहा हूँ तो ये जगह मेरे को जानी पहचानी से लग रही है। तो एक काम करते हैं फटाफट से अपने बाइक को अंदर की तरफ लेकर चलते हैं। ओके मैं पहुंच चुका उसी जगह पर जहां पर डेविड चौ ने अपने हेलीकॉप्टर को लैंड करा हुआ है और उसका ये रहा हेलीकॉप्टर। मगर ये देखो भाई साहब उसने उस पायलट को भी मार दिया जिसने उसकी जान बचाई है। लेकिन अभी डेविड चौ कहाँ पर है ये ढूंढना है मेरे को। फिलहाल यार ये ना अपने सीक्रेट बंकर में आया हुआ है, लेकिन ये बंकर मेरे को कंफर्म पता है ये इसने लॉक करा होगा और ये गारंटी इसके अंदर ही गया हुआ है। तो तेरी भाई साहब यार बाहर निकल वरना सही में इसका एक काम करते हैं, यहाँ पर ना मेरे पास कुछ स्टिकी बॉम्ब है भाई साहब, दो चार स्टिकी बॉम्ब ही यहाँ पर लगा देते ताकि भाई ये गेट टूट ही जाएगा। ओके तो यहाँ पर मैंने टोटल 11 स्टिकी बॉम्ब को इस गेट के ऊपर लगा दिए ताकि जो ब्लास्ट होने वाले वो बहुत ज्यादा बड़ा होगा। तो मैं एक काम करता हूँ पहले ना अपने आप को यहाँ पर कवर लेता हूँ ताकि जो भी डैमेज हो मुझे ना हो। तो थ्री टू वन और यहाँ पर मैंने ब्लास्ट तो कर दिया और 11 के 11 स्टिकी बॉम्ब यहाँ पर फूट गए। लेकिन आप लोग देख सकते हो ये जो गेट है ये टक से मक्स नहीं हो चुका है। मतलब यार ये कितना ज्यादा स्ट्रांग है, ऐसा क्या लगाया हुआ है भाई इसके ऊपर। एक सेकंड यहाँ पर ना सारे कोने पर मारूंगा ताकि ये गेट ऊपर की तरह हो जाए। लेकिन भाई साहब यार जो स्टिकी बॉम्ब काम नहीं कर पाया वो गन क्या ही काम करेगी। तो एक काम करते हैं ना, मैं सोच रहा हूँ कि अभी यहाँ पर दिमाग क्या लगाओ यार, स्टिकी बॉम्ब से काम नहीं हो रहा है। फटाफट ना पहले मैं एक काम करता हूँ यंगटन माफिया को यहाँ पर बुलाता हूँ। ओके तो गाइस यार चलो यहाँ पर मेरी यंगटन माफिया के साथ फोन पर बात हो चुकी है और यंगटन माफिया मुझे बोल रहा है कि वो कुछ ही देर में यहाँ पर टैंक को लेकर पहुंचने वाले हैं। लेकिन उन्होंने मुझे बताया कि तुम यहाँ पर पूरा फोकस लगाकर काम करना क्योंकि डेविड चौक कभी भी भाग सकता है। तो मैं यहाँ पर पूरा एम लेकर खड़ा हूँ, बस यंगटन माफिया जल्दी से जल्दी आ जाए। तो गाइस यार यहाँ पर मैं काफी देर से हूँ और इसकी ऐसी की तैसी भाई यंगटन माफिया ने हेलीकॉप्टर को ही डिस्ट्रॉय कर दिया पैंजर से और यहाँ पर आ चुका है। वैसे जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर यंगटन माफिया भी आ चुका है पैंजर को लेकर और ये शायद से कुछ तो भाई डेविड को सुना रहा है यहाँ से, लेकिन भाई जाकर पैंजर ही गेट के सामने लगा दिया है। तो गाइस यार यंगटन माफिया ने डेविड चौ को एकदम खुला खुला चैलेंज कर दिया कि बाहर आ जाओ तुम्हें मैं दिखाने वाला हूँ। लेकिन है डेविड चौ बिल्कुल भी अभी तक यहाँ से बाहर नहीं निकल रहे। मैं क्या सोच रहा हूँ ये वाली बाइक को ना साइड में लगा दे भाई, ये स्पेशल बाइक है, मैं गिरा देता हूँ यार इस बाइक को, लेकिन कोई ना यंगटन माफिया, सुनो, अभी मेरे तो पास एक तगड़ा प्लान है। मैं इस पैंसर को लेकर उस गेट पर धनाधन बॉम्ब चढ़ने वाला हूँ, ताकि वो फूट जाएगा और गेट टूट जाएगा। लेट्स गो फटाफट से टैंक को, भाई ये हेलीकॉप्टर को पहले हटाओ। भाई जगह नहीं मिल रही और ओ भाई भाई यंगटन माफिया को डरा दिया। बट कोई ना, अभी टैंक मैंने सामने गेट पर लगा दिया है तो चलो थ्री टू वन यहाँ पर दे धनाधन छोड़ना स्टार्ट कर देते। भाई वन बोलने से पहले मैंने स्टार्ट करा, लेकिन यार मैं देख रहा हूँ वेट ये गेट को अभी तक असर नहीं हो रहा है। यार ऐसा कौन सा ये गेट इतना ज़्यादा भाई खतरनाक है? दोबारा यहाँ पर एक बार ट्राई करते हैं। भाई साहब पूरी चारों तरफ़ मैं मार के देख रहा हूँ। यार पैंजर से एक गाड़ी फूट कर चकनाचूर हो जाती है, लेकिन ये गेट अभी तक बिल्कुल भी नहीं हट चुका है। यार पता नहीं किस टाइप का ये मेटल का गेट बनाया हुआ है। मैं देख रहा हूँ यहाँ पर, देखो बुलेट के कितने बड़े यहाँ पर छेद हो चुके हैं, लेकिन अभी तक मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। मैं अंदर का थोड़ा थोड़ा यहाँ पर देख पा रहा हूँ, लेकिन उतना भी नहीं। बट यार क्या करूँ यार, समझ भी नहीं आ रहा है। अभी डेविड चॉ जब तक इस गेट को तोड़कर बाहर नहीं आता, यानी खोल कर, तब तक भाई डेविड चॉ हमारे हाथ में नहीं लग जाएगा। लेकिन एक सेकेंड, मेरे को ना एक बार चलकर देखना है, पता नहीं है डेविड चॉ कुछ पीछे से रास्ते से भाग भी गया होगा, तो मैं एक बार ना चलकर देख कर आता हूँ फटाफट से। ऑल राइट सो गाइस यार मैं आ चुका हूँ इस वेयरहाउस के पीछे के साइड, और यहाँ पर मैं देख रहा हूँ तो यहाँ पर टोटल दो गेट है। तो डेविड चॉ यहाँ से तो भागा नहीं होगा ना, शायद तो नहीं लग रहा है यार। अगर भगा होता तो पक्का कुछ ना कुछ गाड़ी वगैरह लेकर जाता तो उसके निशान यहाँ पर होते, लेकिन नहीं, मेरा डाउट इतना भी नहीं ज़्यादा हो रहा है कि डेविड चॉ पीछे से भागा होगा। एक सेकंड, मैं इसके ऊपर बाइक लेकर चलकर देखता हूँ, शायद इन विंडो से कुछ नजर आए। तो यार ये विंडो भी पूरा पैक है यार, यहाँ से भी कुछ नज़र नहीं आ रहा है। छोड़ो यार, नसीब ही खराब है। और भाई भाई आराम से बाइक को यहाँ पर साइड में लगाते हैं। भाई यार जाकर डेविड चॉ को मैं कैसे पकड़ूँ समझ में नहीं आ रहा है। यंगटन माफिया को बोल देता हूँ अभी ना गेट को तोड़ना ही होगा कैसे भी करके, वरना कोई भी फायदा नहीं है। और डेविड चॉ यार कायर की तरह भी अंदर की तरह छुपा हुआ है, भैंस की आग बाहर निकल यार, सही में अगर लग गया ना हाथ तो, तो मार खाने वाला है। और तुम्हारी ऐसी की तैसी भाई शोर मत करो, जाकर पुलिस को बोल दोगे यार, कैसे करे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ओके सो गाइस यार यहाँ पर जो यंगटन माफिया है ये अपने किसी दोस्त को कॉल करके यहाँ पर बुला रहा है, पता नहीं अब शायद से गार्ड्स वगैरह ही होंगे। और वेट हेलो, ये भाई साहब टक्कर जोर से किसने मारी, ये पक्का डेविड चॉ की कार है। और एक मिनट, तेरी भैंस के भाई साहब ये गोली मार रहे क्या? इसकी गाड़ी में गोली भी शायद से लेजर कुछ हुए थे। फिलहाल मैं क्या सोच रहा हूँ, देखो यंगटन माफिया तो नहीं, लेकिन वो यहाँ से भाग रहा है। मेरे को अपनी पैंसर को लेकर फटाफट जाना होगा। ऑल राइट तो गाइस सर मैं तो अपनी पैंसर लेकर निकल चुका हूँ। अब देखते हैं डेविड चो यहाँ से गया क्या गाड़ी को लेकर। और वेट, वो शायद से यहाँ से भाग रहे हैं। भाई डेविड चौ तेरे को नहीं पता मेरे पास पैंसर है, तो इसके ऊपर ना दे धनाधन गोली चलाते, शायद से लग रहा है इसकी गाड़ी अभी फूट चुकी रहेगी। हेलो भाई गाड़ी तो नहीं फूटी, वो बंदा शायद से डॉग से यार्ड की तरफ गया। और एक मिनट, अभी ये अपनी गाड़ी को यहाँ वहाँ से घुमा रहे यार, इसकी गाड़ी जरा सी फास्ट है यार, शिट मैंने ठोक दिया। लेकिन कोई ना, यहाँ पर मेरे को ना डेविड चौ को खत्म ही करना है आज कैसे भी करके। वैसे बैस की हाँ येड़ा है क्या ये, यहाँ से लपा छुपी खेल रहा है। कोई ना, चलो यहाँ से मैं इसको धप्पा करता हूँ। और एक मिनट आ गया डेविड चौ, तेरी भैंस की आग। भाई टक्कर तो जोर की पड़ी है, जाकर कार तो पलट चुके हैं, लेकिन कोई ना, अभी इस बार वापस टक्कर और शिट यार बच गया। लेकिन कोई ना, इसको देखता हूँ अभी एक सेकेंड। इसकी गाड़ी ना मतलब जितनी जोर होनी चाहिए उतनी जोर है नहीं, बहुत ज्यादा हल्की है। लेकिन कोई ना, अब चलते इस एरिया में वो गया हुआ है। ऑल राइट सो गाइस है डेविड चौ अपने सामने ही है और आगे रास्ता पूरा पैक है। तो अभी तेरी ऐसी की तैसी तेरी येड़ भगने वाली है। आजा आजा भाई साहब, यार बंदे को गिरा रहे, आजा। फायर तो मैं करते रहूंगा। और भाई साहब ये भी लेजर लगा रहे, तेरी ऐसी की तैसी भाई रुक जा। वैसे डेविड चौ को मैंने टक्कर तो मार दी, लेकिन भाई साहब यार पानी में गिरते गिरते बंदा बच चुका है। लेकिन कोई ना, एक बार दोबारा टक्कर मारते ताकि वो पानी में गिर जाएगा। यार यहाँ पर कोई दूसरे बंदे लड़ने लगे हम लोग से, और वेट डेविड चौ ने अपनी गाड़ी को सीधे करके भाई वो निकल चुका है। कोई ना यार, फटाफट मेरे को भी जाना होगा। और तुम्हारी ऐसी की तैसी ये शायद डेविड चौ के बंदे हो सकते हैं, लेकिन यार मैं भी क्यों अपना ध्यान दे रहा हूँ, फटाफट मेरे को डेविड चौ के पीछे चलना है। भाई साहब यार मैं अगर उसकी लोकेशन अब भी भूल गया ना तो बहुत गलत सीन होगा। लेकिन कोई ना, एक सेकंड, वो देखो शायद से वो हाईवे की तरफ से भाग रहा है। तो चलो गाइस सर फाइनली मैं भी आ चुका हाईवे की तरफ और मैंने डेविड चौ को स्पॉट कर लिया। तो इस बार यार मैं तो अपने पैंजर को बहुत तेज भगाने वाला हूँ। फिलहाल इसकी स्पीड इतनी भी ज्यादा नहीं है, लेकिन हाँ जो डेविड चौ की कार है वो यार बहुत ज़्यादा तेज़ भग रही है, आप जैसे कि वहाँ पर देख सकते हो। लेकिन यार मैंने ना उसकी गाड़ी को थोड़ा सा डैमेज तो कर लिया है, तो पक्का उसकी गाड़ी कहाँ ना कहाँ तो रुकने वाली है। फिलहाल गाइस अगर आज डेविड चौ हमारे हाथ से बच गया तो पक्का वो हमारे ऊपर बहुत बड़ा वाला अटैक कर सकता है। लेकिन कोई ना, मेरे को वो सामने स्पॉट हो चुका है। यार उसकी गाड़ी फूट कैसे नहीं रही है, मतलब यार कितनी ज़्यादा वो स्ट्रांग गाड़ी रहेगी यार, शायद पता नहीं यार डेविड चौ के पास भी ऐसा ही कोई तगड़ा व्हीकल हो सकता है। लेकिन यार कोई ना, यहाँ पर देख रहे हो वो गाड़ी को अपने यहाँ वहाँ घुमा रहा है, उसकी शायद से गाड़ी डैमेज हो चुकी है, इतना तो मैं कंफर्म हूँ, क्योंकि यार जिस तरह से उसकी अभी जो हैंडलिंग हो रही है ना। लेकिन कोई ना, इस बार मैं टक्कर दे दे दूंगा। ये देखो भाई साहब यार खत्म खत्म ये बंदा। ऑल राइट, तो यहाँ पर देख रहे हो जैसे भाई मैं टक्कर पास में पहुंच गया, इस बंदे ने अपनी लेजर को यहाँ पर स्टार्ट कर दिया। लेकिन कोई ना, डेविड चौ आज भाई तेरा खेल खत्म। ये भी अपने ऊपर फायर कर रहे हैं, लेकिन भाई इसकी जो बुलेट है वो लग नहीं रही। लेकिन कोई ना, अभी मैं सोच रहा हूँ कि इसको ना इस ब्रिज के नीचे गिरा दूं, ताकि यार ये बंदा जाकर नीचे गिरेगा तो बहुत तगड़ा इसको डैमेज आने वाला है, इसकी गाड़ी भी फूट सकती है। लेकिन कोई ना यार, एक मिनट, यहाँ पर भाई अपने अभी फायर करते हैं मिसाइल्स को। नहीं यार डेविड चौ सही में तगड़ा रेसर लग रहा है मेरे को फिलहाल। चलो चलो, उसकी गाड़ी को आग लग चुकी है, शायद अभी उसकी गाड़ी फूटने वाली है। ऑल राइट, तो गाइस इस बार मेरे को लग रहा है डेविड चौ का यहाँ पर काम तमाम हो चुका है शायद से। और एक मिनट, ये डेविड चौ अपनी गाड़ी से उतर के भाग रहा है, तेरी ऐसी की तैसी भाई रुक जा। फिलहाल एक मिनट यार, पैंजर से मारना बहुत ज्यादा बुरा है, मतलब यार उसके पास गाड़ी नहीं, ऐसा नहीं हम लोग उसको गन से मारने वाले। ऑल राइट, तो गाइस यार इस बार ना डेविड चौ हमारे बिल्कुल गन के निशाने पे है और मैं ना इसको मारना नहीं चाह रहा हूँ यार, मैं इसको जिंदा पकड़ना चाह रहा हूँ। लेकिन तेरी, ओ नहीं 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 नहीं, एक सेकंड भाई, मैंने सोचा ही था कि डेविड चौ कुछ ऐसे ही करने वाला और इसने यहाँ से जंप लगाई।
वैसे डेविड चौ भी नजर नहीं आ रहा है। और एक मिनट, वो तो भाई भाग रहा है, मेरे को भी नीचे जंप मारना होगा। तो गाइस यार देखो, मैं सोच रहा हूँ कि मुझे भी ना नीचे जंप लगाना चाहिए, क्योंकि डेविड चौ अगर हाथ से निकल गया। और एक मिनट भाई साहब, ये गाड़ी को निकाल रहे। वैसे मैं इसके टायर को यार पंचर तो करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन चलो मेरे को भी यहाँ पर अभी गाड़ी लगेगी। ओके तो चलो गाइस यार यहाँ पर मुझे दूसरी गाड़ी मिल चुकी है और अभी इस बार यार मेरे को डेविड चौ का बहुत ज्यादा पीछे करना होगा। वैसे मैंने उसके टायर को तो पंचर करा है, तो वो शायद उसकी स्पीड इतनी ज्यादा कार की नहीं होगी। और एक सेकेंड, यही शायद से डेविड चौ की कार है और लेट्स गो भाई, वो नीचे की तरफ बहुत बुरी तरह से भिड़ चुका है। वैसे हम लोग भी बच चुके हैं, लेकिन एक मिनट, वो अभी अपनी गाड़ी को ज़्यादा हिला नहीं रहा है, तो शायद से मेरे को लग रहा है वो इंजर्ड हो चुका रहेगा। तो मैं नहीं नीचे उतर सकता, क्योंकि अगर मैं नीचे उतरा तो मैं भी नीचे गिरने वाला हूँ। तो अभी तक मैं देख रहा हूँ यहाँ पर काफी टाइम हो चुका है और अब जाकर डेविड चौ की कार से बहुत ज्यादा धुआं भी निकल रहा है। यार शायद से ना डेविड चौ कॉन्शियस में है, लेकिन यार उसकी जो हालत है वो पूरी खराब हो चुकी है। उसकी कार बहुत बुरी तरह से इस पिलर को जाके भिड़ी हुई है। लेकिन मैं क्या सोच रहा हूँ, अभी ना मैं भी नीचे उतरता हूँ, फिलहाल मुझे यहाँ से जंप लगाना होगा, लेकिन कोई ना, चलो अब जाकर मैं ना एक बार देख लेता हूँ कि डेविड चौ यहाँ पर पक्का कैसा है। मतलब जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, जो डेविड चौ की हालत है ना वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। वो यहाँ पर होश आने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये धुएं की वजह से उसको बहुत तगड़ा असर हो चुका है। तो ये सही मौका है कि डेविड चौ को मैं बाहर निकालता हूँ और उसको पकड़ के रखता हूँ और यंगटन माफिया को यहाँ पर ही बुलाता हूँ। फिलहाल अपनी वाली गाड़ी देख रहे हो कैसे ऊपर की तरफ लटकी हुई है, लेकिन चलो कोई ना, यहाँ पर पहले डेविड चौ को बाहर निकालते। तो चलो गाइस सर, यहाँ पर ना मैंने डेविड चौ को गाड़ी से बाहर तो निकाल लिया है, तो फटाफट इसको लेकर ना थोड़ा साइड में चलते हैं, ताकि यार यहाँ पर ना वो गाड़ी भाई साहब यार पूरा धुआं धुआं से ना यार खराब हो जा रही है। और ये सही समय पर मैंने डेविड चौ को सही में टाइम पर यहाँ पर लेकर आया हूँ, वरना अगर यार अभी हम लोग वहां पर रुके रहते तो पक्का बहुत गलत सीन हो जाता। बट कोई ना, डेविड चौ को मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर ही रख देता हूँ और पहले चलकर ना यंगटन माफिया को फोन करके बता देते कि डेविड चौ हमारे हाथ तो लग चुका है, तो अभी करना क्या है। वैसे अभी डेविड चौ की हालत पूरी तरह से आप देख सकते हो पूरा ख़राब हो चुका है, लेकिन हाँ ये कभी भी होश में आ सकता है और भाई हमारे ऊपर अटैक कर सकता है। तो यहाँ पर जितना जल्दी हो उतना यंगटन माफिया को मैं बुला लेता हूँ। तो फटाफट से अभी ना यंगटन माफिया को मैं फ़ोन लगाता हूँ। तो चलो गाइस यार यंगटन माफिया को मैंने फ़ोन करके ये बात बता दी कि डेविड चौ हमारे हाथ तो लग चुका है और ये बात सुनते ही यंगटन माफिया बहुत ज़्यादा खुश हो चुका है। फिलहाल हाँ यंगटन माफिया यहाँ पर कुछ ही देर में पहुंचने वाला है, लेकिन उसने मुझे बोला कि तब तक इस बंदे को पूरा संभाल कर रखना, क्योंकि आज डेविड चौ का दी एंड हो रहा है, इसकी ज़िंदगी खत्म होने वाली है। तो बस यहाँ पर मुझे वेट करना है जब तक यंगटन माफिया यहाँ से आता नहीं। तो फिलहाल गाइस यार यहाँ पर ना डेविड चौ को मैं यार एक बार स्टन गन मारना चाह रहा हूँ। तो तेरी ऐसी की तैसी, आज तक तूने मेरे को बहुत ज़्यादा सताया, तो भाई तू स्टन गन खाते रहेगा। बस दो मार दिए, बंदा पूरा यहाँ पर कॉन्शियस हो चुका है, फिलहाल खून निकल रहा है।
शायद ये जब भिड़ा रहेगा ना तब इसको बहुत सारी चोटें लगी रहेगी, लेकिन कोई ना, यंगटन माफिया जल्दी आने वाला है, फिर तो भाई तेरी जिंदगी दी एंड। तो चलो गाइस सर, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जो यंगटन माफिया है वो आ चुका है अपनी बाइक को लेकर। तो बस अभी देखते हैं कि आगे सीन क्या होने वाला है। फिलहाल गाइस सर यंगटन माफिया इस बंदे को लेकर करने के वाला है, मतलब यार क्या पक्का इसको यहाँ पर ही मार देगा या इसको बहुत ज़्यादा टॉर्चर करेगा, ये तो हम लोग को पता चलने वाला है नेक्स्ट वाले वीडियो में। फिलहाल गाइस यार आज वाले एपिसोड में बस इतना ही। अगर आप लोगों को ये वाला एपिसोड पसंद आ गया होगा तो फटाफट जाकर यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो, इसी के साथ बेल आइकन को भी दबा कर कर देना ऑल पर। इसी के साथ वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना आपके फ्रेंड लोग के साथ, और उन लोग को भी बोल देना कर दो चैनल को सब्सक्राइब। बाकी अगर आप लोग को वीडियो की जानकारी चाहिए तो फटाफट जाकर यार मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना, जिसकी लिंक विवरण, वर्णन या डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दी गई है, तो वहाँ पर टैप करके मुझे फॉलो कर लेना। बाकी हाँ, मैं मिलता हूँ आप लोग को ऐसी नई अगली वाली वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.